नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक, आपके साथ मैं हूं anjana om kashyap. तुम मुझे अपनी आवाज दो, ये हुंकार भरती हुई kangana ranaut निकल गई है मुंबई से। पांच दिनों का ये जबरदस्त ड्रामा, मायानगरी छोड़ने के बाद और भी आक्रामक अंदाज में कहा कि जो मैंने कहा था कि मुंबई पीओके है वो साबित हो गया। ये रिपोर्ट जल्दी से देखिए, पूरा सियासी बवाल पिछले दिनों का आप देख लेंगे और फिर चर्चा की शुरुआत करेंगे।
लाचार बाप जैसे कि सुशांत के पिताजी उनकी एफ I R नहीं लेते हैं, मेरी स्टेटमेंट नहीं लेते हैं, तो इस प्रशासन के चलते हुए अगर मैं उस उनकी निंदा करती हूँ, ये मेरी अभिव्यक्ति की आजादी है।
आप जिस थाली में खाते हो उस थाली में थूकते हो।
और संजय जी, मैं नौ सितंबर को आ रही हूँ, आपके लोग कह रहे हैं कि आप लोग मेरा जबड़ा तोड़ दें।
वो खुद बोलते हैं मेरा विश्वास नहीं है, तो विश्वास नहीं है तो ऐसे, ऐसे अविश्वास के माहौल में आप यहाँ क्यों आती है?
sanjay raut जी, आपने मुझे कहा कि मैं एक हरामखोर लड़की हूँ।
तू हरामखोर है, यानी तू बहुत नॉटी है।
इस देश की बेटी आपको माफ नहीं करेगी संजय जी, आपने उन सब महिलाओं का शोषण करने वालों को सशक्तिकरण किया है।
अगर हमने ये कहा तो बोलते हमको धमकी दी, ये मेंटल केस है।
संजय जी, मैं आपकी निंदा करती हूँ, आप महाराष्ट्र नहीं हैं।
झूठे आरोप करते, बदनामी होती है हमारे मुंबई पुलिस के और राज्य की।
आज मेरा घर टूटा है, कल तेरा घमंड टूटेगा। ये वक्त का पहिया है, याद रखना।
सरकार को लगा होगा कोई इलीगल काम कहाँ हुआ है तो सरकार की तरफ से काम किया होगा।
गवर्नर सर ने मुझे एक बेटी की तरह सुना और मेरी जो भी है मुझे सहानुभूति दी और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि मुझे न्याय मिलेगा।
तूफान भी जिस तूफानी लड़ाई की रफ्तार से रश करे, वो जंग मुट्ठी में समेटे कंगना मुंबई से निकल चली। कंगना तो महाराष्ट्र का अंगना छोड़ चली, लेकिन पीओके वाले बयान का खूंटा फिर गाड़ चली। कहा मुंबई को पीओके कहने वाला बयान सही साबित हुआ। कंगना इससे आगे भी बोलती चली गई, जब रक्षक ही भक्षक होने का ऐलान कर रहे हैं, घड़ियाल बन लोकतंत्र का चीर हरण कर रहे हैं, मुझे कमजोर समझकर बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं, एक महिला को डराकर उसे नीचा दिखाकर अपनी इमेज को धूल कर रहे हैं। इधर कंगना मुंबई से निकली और shiv sena की भाषा मर्यादा की सीमा से निकल पड़ी। shiv sena विधायक प्रताप सरनाइक ने ट्विटर पर लिखा, कंगना बार बार shiv sena को सोनिया सेना कह रही हैं, ऐसे में हमला सीधा uddhav thackeray पर है। shiv sena ने अपने मुखपत्र सामना के जरिए फिर मोर्चा खोलते हुए कंगना की जुबान पर कड़ी आपत्ति जताई। सामना ने अपनी संपादकीय में कहा, एक अभिनेत्री मुंबई में बैठकर महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के प्रति तू तड़ाक की भाषा में बोलती है, उस पर महाराष्ट्र की जनता द्वारा कोई प्रतिक्रिया नहीं दी जाती। अवैध निर्माण पर हथौड़ा चला तो राम मंदिर बताकर ड्रामा किया। मुंबई को पाकिस्तान कहना और अवैध निर्माण की सर्जिकल स्ट्राइक पर छाती पीटना, ये कैसा खेल है।
जंग जारी है। एक टूटे हुए दफ्तर के मलबे से निकली मान अपमान की लड़ाई सियासी भले हो गई हो, लेकिन अब ये क्षेत्रवाद के ऐसे दलदल में धंसती चली जा रही है जिससे पार पाना मुश्किल होगा। कंगना ने ट्वीट किया है, दिल्ली के दिल को चीर के वहां इस साल खून बहा है। सोनिया सेना ने मुंबई में आजाद कश्मीर के नारे लगवाए। आज आजादी की कीमत सिर्फ आवाज है, मुझे अपनी आवाज दो, नहीं तो वो दिन दूर नहीं जब आजादी की कीमत सिर्फ और सिर्फ खून होगी।
आप एक राज्य की बदनामी करते हो, एक राज्य के पुलिस को माफिया करते हो, माफिया बोलते हो, और उसके बावजूद आप उसी पुलिस के संरक्षण में घूमती हो। वही पुलिस आपकी रक्षा कर रहे हैं, वही सरकार आपके साथ आपकी आपको प्रोटेक्शन दे रहे हैं।
उद्धव जी ठाकरे बदनाम महाराष्ट्र नहीं, महाराष्ट्र की ठाकरे सरकार है। रिटायर्ड नेवी ऑफिसर से लेके कोई भी सरकार के विरुद्ध में बोलता है तो उसको जेल में डाला जाता है या मारपीट की जाती है। तेईस हजार नए कोविड पॉजिटिव पेशेंट रोज महाराष्ट्र में पैदा हो रहे हैं, अस्पताल में जगह नहीं है। साठ दिन तक सुशांत सिंह का केस ठाकरे सरकार ने दबा के रखा था और आपकी सरकार ही विश्वासघात के आधार पर बनी है, इसके लिए बदनाम है।
आज से तीन महीने पहले सुशांत की मौत के साथ ही बात bollywood में वंशवाद से शुरू हुई थी और आज आजादी की कीमत तक पहुंच गई है और मुख्यमंत्री uddhav thackeray ने इसे महाराष्ट्र को बदनाम करने की साजिश बताया है।
त्यातले सुद्धा धोके आणि एकूण ज्या काही गोष्टी आहेत त्या आपल्यासमोर मी नक्की मांडणार आहे. मी बोलत नाही याचा अर्थ असं नाही की माझ्याकडे उत्तर नाही, पण एक मुख्यमंत्री पदाच्या खुर्चीवरती बसलेला आहे, त्याला साजेसं काम आपल्याला करावं लागतंय.
कौन लेकर रहेगा आजादी? कंगना तो फिर मुंबई को पीओके कहकर निकल गई और घमासान अभी बाकी ही है। आज तक ब्यूरो। डॉक्टर संबित पात्रा, राष्ट्रीय प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के, नुपुर मेहता एक्टर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, किशोर तिवारी जी समर्थक shiv sena के हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अर्शी खान हमारे साथ जुड़ रही हैं, शुभ्रांशु राय साहब हमारे साथ जुड़ रहे हैं और इफ्रा जान एक्टिविस्ट हमारे साथ जुड़ रही हैं, पायल रोहतगी एक्टर भी हमारे साथ जुड़ गई हैं, पायल रोहतगी भी हमारे साथ जुड़ रही हैं। डॉक्टर संबित पात्रा, ये पीओके पीओके मुंबई को बोलते रहना ये ठीक है क्या? लेकिन उससे पहले एक बड़ी खबर बता दें, आदित्य ठाकरे पर kangana ranaut का निशाना सीधा है, क्योंकि इस बार जब उन्होंने ट्वीट किया है तो कहा है कि मुख्यमंत्री आदित्य ठाकरे को बचाने के लिए ये सब कर रहे हैं, ड्रग्स माफिया के साथ आदित्य के रिश्ते हैं, उठना बैठना है, मैंने ड्रग्स माफिया के बारे में बात की इसीलिए मुझे टारगेट किया जा रहा है। ये kangana ranaut ने कुछ ही देर पहले ट्वीट करके कहा है। यानी ये मत सोचिए कि वो मुंबई से निकल गई हैं तो तूफान थम गया है, तूफान सिलसिलेवार ढंग से जारी है और वाकई जैसा मैंने रिपोर्ट में लिखा था, असली तूफान भी रश करेगा इस सियासी तूफान की रफ्तार और तेजी पर। डॉक्टर संबित पात्रा, मुंबई को पीओके बोलना और बार बार बोलना, हर बार बोलना, हर बात पर बोलना ठीक है क्या?
देखिए, पहली बात है, जहां तक मुंबई और महाराष्ट्र का सवाल है, मैं बोल दूं, मुंबई हिंदुस्तान का अर्थतंत्र का कैपिटल है।
हाँ।
मुंबई नहीं होगा तो हिंदुस्तान का कहीं ना कहीं पूरा का पूरा अर्थतंत्र चरमरा जाएगा। जहां तक मराठा मानुस और महाराष्ट्र का संबंध है, मैं बता दूं, छत्रपति महाराज शिवाजी ने हम सबको बचाया था। जिस प्रकार उन्होंने हमें आक्रांताओं से बचाया था, जिस प्रकार पूरे हिंदुस्तान की भूमि को बचाया था, इसलिए मराठा और महाराष्ट्र के विराट इतिहास को हम सब जितने भी नमन कर ले वो कम होगा।
हम्म।
देखिए, कंगना ने क्या कहा? कंगना ने मुंबई आने से पहले कहा कि मुझे मुंबई के पुलिस के ऊपर और मुंबई के प्रशासन के ऊपर भरोसा नहीं है।
हाँ।
और मैं यहां स्पष्टता कह दूं, मुंबई की पुलिस और मुंबई की प्रशासन is not equal to Maharashtra. ठीक वैसे ही जैसे राहुल गांधी ने विदेश में जाकर हिंदुस्तान को सीरिया के साथ कंपेयर कर दिया था। राहुल गांधी ने लंदन में कहा था कि हिंदुस्तान में एक ऐसी सरकार है जो मुस्लिम ब्रदरहुड की तरह है, अर्थात I S I S की तरह है।
हम्म।
तो क्या उन्होंने, राहुल गांधी ने हिंदुस्तान को I S I S कह दिया था? उस समय ये लोग चुप थे। ठीक उसी तरह जिस समय शशि थरूर ने कहा था कि ये हिंदू पाकिस्तान है इंडिया बी जे पी के रूल के अंतर्गत, तो उन्होंने बी जे पी के ऊपर अटैक किया था या पूरे हिंदुस्तान के ऊपर अटैक किया था?
आ रही हूँ तिवारी जी, आ रही हूँ।
ये सारे लोग चुप थे। दूसरी बात, मैं एक सवाल पूछ के अंत करता हूं। सवाल है कि चलिए, कंगना ने कहा, कंगना ने जो भी कहा उसके बाद sanjay raut का जो बयान था वो बयान था अगर प्रशासन पे और पुलिस पे भरोसा नहीं है तो कंगना महाराष्ट्र और मुंबई ना आए। ठीक उसी लॉजिक के अनुसार जो लोग कहते हैं कि हमें हिंदुस्तान के सुप्रीम कोर्ट पे भरोसा नहीं, हमें हिंदुस्तान के इलेक्शन कमीशन पे भरोसा नहीं, हमें बी जे पी के केंद्र सरकार पे भरोसा नहीं, उन्हें तो फिर इंडिया में रहने का अधिकार ही नहीं होना चाहिए।
हम्म।
उन्हें तो उस लॉजिक के हिसाब से पाकिस्तान में रहना चाहिए जो लॉजिक sanjay raut दे रहे हैं, जो लोग यहां पर कंगना के विरोध में बोल रहे हैं कि उन्हें महाराष्ट्र आना ही नहीं चाहिए क्योंकि महाराष्ट्र की पुलिस पे भरोसा नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो जो लोगों को हिंदुस्तान की सरकार पे भरोसा नहीं है, जिन लोगों को सुप्रीम कोर्ट पे भरोसा नहीं है, उनको कहां चला जाना चाहिए?
हम्म।
जो कुवैत में कंप्लेंट करते हैं, चिट्ठी लिख के चिट्ठी लिख के दिल, दिल्ली के माइनॉरिटी कमीशन के चेयरपर्सन ने कंप्लेंट किया था कुवैत में कि इंडिया में मुस्लिमों की हालत ठीक नहीं है, तो क्या उनको पाकिस्तान भेज जाना चाहिए?
जवाब दीजिए तिवारी जी। तिवारी जी। हाँ।
यह प्रश्न है मेरा।
अच्छा, माइनॉरिटी कमीशन वाला भी सवाल अब अगर आप तिवारी जी से पूछ लीजिएगा तो कंफ्यूज ही हो जाएंगे ना। तिवारी जी से तो ये पूछने दीजिए कि तिवारी जी ये बताइए,
नहीं नहीं, तिवारी जी स्वीट आदमी है, वो सब बोल सकते हैं।
तिवारी जी, पूरी की पूरी सरकार हाथ धोकर, मतलब बीते दिनों ऐसा लग रहा था कि मुंबई में सिर्फ एक ही एजेंडा है और वो है kangana ranaut. एक अभिनेत्री के लिए, एक महिला एक्टर के लिए इस तरह से टूट पड़ना सबका, चाहे वो आप सोचिए किस तरह की भाषा आज प्रताप सरनाइक ने इस्तेमाल की है kangana ranaut के लिए। आप किसी को भी ऐसी भाषा की इजाजत देंगे अपनी बच्ची के लिए? बताइए, ये कौन सी लड़ाई है जो सरकार लड़ रही है वहां पर? इस तरह से हाथ धोकर एक एक्ट्रेस के पीछे पड़ गए सारे के सारे, तो वो क्यों ना बोले कि मेरा अनुभव पीओके जैसा है जब मैं मुंबई जाती हूं।
बोलो।
कंगना, अर्चना, अंजना, कौशिक जी,
ओहो, थर्ड टेक में। हाँ
तो मैं जरा मेरा फ्लो सुधार लेता हूं। तो मैं पहली बात करता हूं कि आज पी एम ओ से दो बड़ी खबरें आई, एक आई चाइना पे, दूसरी आई कंगना पे। और मुझे समझ में नहीं आता कि सारी इंटरनेशनल मीडिया मीडिया चाइना के एग्रेशन पर बात कर रही है और आप halla bol जो भारत की गंभीर समस्या पे चलता है उस पर कंगना लेके बैठी है।
हम्म
एक बार
ठीक है, तो अब मुंबई भी आपके अनुसार चले और आज तक भी आपके अनुसार चले। तिवारी जी बताएंगे कि पांच बजे इस पर बहस करो, छह पर ये बहस करो, फिर किशोर तिवारी जी लिख के भेजेंगे सात बजे बुलेटिन में पहली स्टोरी ये जाएगी, फिर ये जाएगी, और ऐसा नहीं किया तो ये क्या चलेगा?
एक बार कंगना भूल जाएगी, अंजना नहीं भूलेगी। एक बार कंगना भूल जाएगी पर अंजना नहीं भूलेगी। क्या एजेंडा लेके बैठे हो?
अच्छा, अब अब ये नया एजेंडा लेकर आए आज तिवारी जी। वाह तिवारी जी वाह, इतने झांसे में मत रहिए, इतने झांसे में मत रहिए कि kangana ranaut भूल
ओहो,
अरे
जाएगी। एक बार जाइए ट्विटर अकाउंट पे, पढ़िए ऊपर से नीचे। अब बात सिर्फ uddhav thackeray तक नहीं रही है, वो Aditya Thackeray तक भी पहुंच गई हैं।
अरे भाई, Kangana Kangana chapter close, Kangana is close.
इस झांसे में मत रहिए Tiwari ji.
आ, मुझे बोलो, संबित पात्रा कंगना जी के ट्वीट को इंडोर्स करते क्या? मुझे बोलो, संबित पात्रा, हाँ कंगना जी के ट्वीट को,
अब अब आए मुद्दे पे आप, अब आए मुद्दे पे। आपके साथ यही प्रॉब्लम है सर, आपको स्टार्टिंग में बहुत टाइम लगता है।
मैं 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 जवाब देता हूं।
संबित पात्रा जी जवाब दीजिए, क्या आप उनके साथ हैं जब वो कहती हैं पी ओ के?
हाँ,
<laughs> इनका फ्लो भी खराब है और इनका स्टार्टर भी खराब है, इग्निशन प्रॉब्लम भी है और फ्लो प्रॉब्लम भी है।
बोलो बोलो संबित बोलो।
बाबूजी आपका इग्निशन प्रॉब्लम भी है और फ्लो प्रॉब्लम भी है।
आ, अरे यार देखो देखो, ए नोटी नोटी बातें मत करो, नोटी बातें मत करो, ए नोटी बातें मत करो, अरे नोटी बातें मत करो, नोटी बातें मत करो, और नोटी बातें मत करो।
आप मुझे बोलने दीजिए आराम से। बाबूजी देखिए, मैंने आपका बड़ा सम्मान किया है। नहीं नहीं नहीं, अब मैंने ना ना मैं मैं अब नहीं, मैं आपके साथ लड़ने वाला नहीं हूँ सर, मैं आपके साथ लड़ने नहीं आया हूँ सर, मैं आपका सम्मान करता हूँ। आप एक सर सर आप एक अच्छे आदमी हैं, मैं आपके साथ लड़ना नहीं चाहता हूँ।
आप नोटी बातें करते हो कर, करके मुझे अच्छे लगते हो। आप नोटी बातें करते हो करके अच्छे लगते हो।
सुन सुन आप मुझे बोलने दीजिए, ठीक है, मैं, मैं नहीं करता हूँ, अब अब मुझे बोलने दीजिए।
आप नोटी बातें क्यों करते हो?
सुनिए अंजना जी, ठीक है, हो गया सर, वो रिपीट हो गया।
आप नोटी बातें क्यों करते हो?
आप चलिए, अब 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 अब, अब सुन लीजिए तिवारी जी प्लीज।
तिवारी जी, हाँ
आप अब बोलिए।
अंजना जी आप सोचिए, अंजना जी आप अंजना जी आप खुद एक महिला हैं, आप किसी की बेटी हैं, आप किसी की माँ हैं, यहाँ भी महिलाएं बैठी हुई हैं। आप सोच के देखिए, अगर किसी महिला को मैं या क्यों तिवारी जी भी, आ, तिवारी जी प्लीज मैं बोल लूँ, तिवारी जी प्लीज मैं बोल लूँ, तिवारी जी मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ तो आप प्लीज, ओहो तिवारी जी इमोशनल हो तो आप आंख बंद करके रोइए।
अरे इमोशनल मत करो ना, अरे इमोशनल मत करो, अरे इमोशनल कर देते हो बात को, प्रवचन करते हो, महाभारत, कौरव, रामायण, रावण, ये सब लेके आते हो।
अंजना जी मैं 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 इस प्रकार की debate बिल्कुल नहीं चाहता हूं। मैं नहीं चाहता हूं कि एक सीरियस विषय को हम यहाँ
तिवारी जी,
अरे आप आ जाते हो, नहीं चाहता हूं बोलते हो, आ जाते हो।
पे बहुत छोटा कर दें, ये बहुत सीरियस मामला है।
तिवारी जी
आ, अंजना जी प्लीज प्लीज जरा अंजना जी इनको कंट्रोल करने बोलिए, मैं नहीं चाहता हूं कि मैं लड़ूं।
पल पल भर में गुस्सा, पल भर में फिर हंसने लगते हैं। तिवारी जी का कुछ समझ नहीं आता मुझे।
हाँ
संबित जी थोड़ा,
नहीं नहीं अब प्लीज तिवारी
वो
तिवारी जी सर,
जी, एक बहुत सीरियस विषय है, मुझे बोलने
नाराज होते हैं इसलिए बोला।
अरे जवाब तो लीजिए सर, सीरियस serious issue है सर।
दिया जाए फिर आप बोल लीजिएगा। Tiwari ji please, Tiwari ji Tiwari ji आप उम्र तराज हैं, इस प्रकार से हम अपनी सीरियसनेस ना कम करें, एक विषय पे बोलने दीजिए।
हाँ संबित जी जवाब दीजिए, फिर अन्य मेहमानों के पास।
अंजना जी मैं कह रहा था कि आप एक महिला हैं, यहाँ भी तीन हमारी और मैं चाह
अरे चाइना पे बोलो, चाइना पे बोलो, पे मत बोलो, चाइना पे बोलो, कंगना पे मत बोलो।
सर प्लीज Anjana जी, मैं मैं
sir, China वाली
तुम
बिल्कुल ऐसा debate नहीं चाहता हूं अंजना जी।
debate में आपको थोड़ी बुलाएंगे सर, चाइना वाली debate में तो कांग्रेस पार्टी और बीजेपी के बीच में बहस कराएंगे।
अंजना जी मैं बिल्कुल, देखिए बहुत लोग बैठ रहे हैं, अपने टर्न का इंतजार कर रहे हैं, मुझे लगता है हमें debate का सीरियसनेस रखना चाहिए।
रुक जाइए। हाँ
एक महिला की आबरू के विषय में हम बात कर रहे हैं, let's not reduce this debates level please. मैं रिक्वेस्ट करता हूं, मैं यहां बार बार कह रहा हूं, यहां पर तीन महिलाएं बैठी हैं इंक्लूडिंग you. आप किसी की बेटी हैं, किसी की मां है, किसी की बहन है, किसी की पत्नी है। अगर मैं, तिवारी जी या कोई भी यहां जो बैठा है, हम किसी भी महिला को यहां हरामखोर कहे, कुत्ते की पूंछ कह दे, कह दे कि तुम्हारा हम जबड़ा तोड़ देंगे क्योंकि तुम पी एम के खिलाफ में कह रही हो या एक debate कर रही हो, क्या कैसा लगेगा? ये देश कहां जा रहा है? आपने एक एक्ट्रेस को, एक महिला को, एक अकेली महिला को, जिन्होंने अपने दम के अपने दम के ऊपर जिन्होंने अपना इतना बड़ा कारोबार खड़ा किया, अपने आप को एक आत्मनिर्भर अपने आप को एक आत्म अपने आप को एक आत्मनिर्भर महिला बनाया, आपने उसके साथ क्या व्यवहार किया?
फिर नोटी कहो आप, फिर आप नोटी कहो, तुम नोटी कहो ना, तुम नोटी कहो।
देखिए आप सत्ता हैं, वन वर्सेस ऑल, ये किस प्रकार की लड़ाई चल रही है? एक महिला, एक अकेली महिला वर्सेस पूरा का पूरा महाराष्ट्र सरकार, जिसमें आपके सांसद इत्यादि सब, सांसद विधायक सब उतर के आके कुत्ते हरामखोर इस प्रकार की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं। दूसरी बात मैं कहता हूं, कंगना ने क्या गलत कर दिया? कंगना ने एक ड्रग कार्टेल के खिलाफ, कंगना ने किसी के suicide quote I mean slash murder, वो मर्डर है या सुसाइड है, जांच चल रही है, उस पर उन्होंने आवाज उठाया, उन्होंने उसने उस पर, मैं आदित्य ठाकरे पर भी बोलूंगा सर, प्लीज आप ऐसा बिहेव मत करिए।
नहीं नहीं, आदित्य ठाकरे के आरोप पे क्या बोलो, आदित्य ठाकरे के आरोप पे बोलो, आदित्य ठाकरे के आरोप पे बोलो,
आप सर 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 आप आप प्लीज आराम से सुनिए, मैं चिल्लाना सर, ये ये गुंडागर्दी मत करिए सर प्लीज।
अरे आदित्य ठाकरे के आरोप पे बोलो। नहीं, आप आप आदित्य ठाकरे के ट्वीट पे बोलो।
देखिए मैं आपको इतना रेस्पेक्ट दे रहा हूं, आप मैं सर देखिए मैं चिल्लाना नहीं चाहता हूं, आप आप यहां पर debate में गुंडागर्दी करना बंद करिए आप, बिल्कुल ये नहीं चलेगा सर।
आ, आ, पात्रा जी, पात्रा जी आप आदित्य ठाकरे के ट्वीट पे बोलो।
ये जो शिवसैनिक गुंडागर्दी करते हैं, जो आप सैनिकों को मारते हैं पीटते हैं, यहां मत, ये टीवी में गुंडागर्दी करने बंद करिए।
नहीं नहीं, आप मेरा अपमान मत कीजिए, आप मेरा अपमान मत कीजिए। मैं मैं बहुत पढ़ा लिखा आदमी हूँ, मैं बड़ा पढ़ा लिखा आदमी हूँ, मेरा अपमान मत
और अंजना जी मैं कंप्लीट कर लूं उसके बाद इनको बोलेगा
ठीक है,
कीजिए।
चिल्लाने के लिए।
उसी का जवाब दे रहे हैं वो
मैं बिल नहीं,
ये
तिवारी जी।
आप आप
अपमान कर रहे, ये अपमान
तिवारी जी ठीक है, आप संबित
आप आप
कर रहे,
जी अपना जवाब
सुनिए, आप आप बिल
ये माफी मांगे, ये अपमान कर रहे, मैं माफी मांगे।
प्लीज। ति, तिवारी जी
ठीक
मैं क्या गुंडा हूँ, मैं क्या गुंडा हूँ?
ये क्या कहां से अंजना जी कहां से इनको पकड़ के रोज लाते हो, मतलब पता नहीं मेरा ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा इनको देख देख के, इनको
ये माफी मांगे।
तिवारी जी प्लीज sir,
अरे
साउंड थोड़ा कम रखिएगा।
Tiwari ji
भाई, पकड़ के तो तुमको लाते हो, तुम सैलरी पे हो, मैं सैलरी पे थोड़ी
Tiwari ji
उफ Anjana ji please, Anjana ji,
हूँ।
Tiwari ji, पांच लोग वेट कर रहे हैं sir, please Sambit ji जवाब पूरा कीजिए।
Anjana ji please, for God sake please please.
वो कह रहे हैं कि आदित्य ठाकरे पर जो उन्होंने सीधा हमला किया है उस पर आप सहमत हैं?
देख अंजना जी आप ठीक है, मैं जवाब दे रहा हूं, मैं जवाब दे रहा हूं।
हाँ हाँ
अंजना जी आप बताइए, एक सपोज करिए आप महाराष्ट्र की सरकार है, मैं हूं या सुभ्रांश जी हैं या इफरा भी, हम महाराष्ट्र की सरकार है। अगर हमारे आंगन में किसी का मर्डर या सुसाइड हो जाता है, वहां ड्रग के विषय में विषय आता है और आपको कहा जाता है कि दाल में कुछ काला है, इसमें सी बी आई इन्वेस्टिगेशन चाहिए, तो आप क्या कहेंगी? आप कहेंगी बिल्कुल आप सी बी आई इन्वेस्टिगेशन करो, पूरा देश मांग कर रहा है, और दूध का दूध और पानी का पानी कर दो।
हाँ।
सत्तर दिन तक, सड़सठ सत्तर दिन तक कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं करना, फिर हाई कोर्ट से रिप्रीमैंड खा करके सी बी आई को केस सौंपना, आप बताइए किसको प्रोटेक्शन करने की कोशिश हो रही है?
हाँ। हम्म
मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूं।
मगर ये जो प्रथम दृष्टिया परसेप्शन पूरे देश में बना है कि किसी न किसी को महाराष्ट्र की सरकार बचा रही है, और कंगना ने तो पहले महाराष्ट्र की सरकार पे अटैक नहीं किया था, कंगना ने सुशांत के लिए जस्टिस का डिमांड किया था, आप उसको हरामखोर कुत्ते इत्यादि सब बोलना शुरू कर दिए। मतलब ये हम क्या मूर्ख लोग हैं? हमने हमें समझ में नहीं आ रहा है कि आप किसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं और आखिर क्यों बचाने की कोशिश कर रहे हैं।
आज वाला नाना नाना ठीक है, ठीक है, आज वाला आज वाला नाना तिवारी जी आप प्रताप सरनाइक के लिए कर रहे हैं क्या, जो उन्होंने गंदी भाषा इस्तेमाल किया?
नहीं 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 नहीं, मैं मैं कंगना के वकील के लिए कर रहा हूं, मैं कंगना के वकील के लिए बोल रहा हूं, संदीप पात्रा जो कंगना के वकील है उनके लिए बोल रहा हूं।
प्रताप सरनाइक के लिए बोल रहे हैं ना कि मत बोलो, गंदी भाषा मत बोलो। हाँ ठीक है। नुपुर मेहता, अब अन्य मेहमानों के पास जाते हैं। नुपुर मेहता, नुपुर मेहता, ये पीओके बोलना मुंबई को क्या ठीक है? ये कहना कि अब आजादी खून मांगेगी वरना अपनी आवाज अभी मुझे दो और मेरा साथ दो, जो कंगना कह रही है उससे आप सहमत हैं नुपुर मेहता?
जी अंजना जी, मैं बिल्कुल सहमत हूं कंगना की सारी बातों से। वो क्या बोलेगी और क्या बोलेगी जब महाराष्ट्र सरकार उसको सहयोग नहीं देती, मुंबई पुलिस उसको सहयोग नहीं देती, उसको सहयोग के लिए केंद्र के पास जाना पड़ता है, तब उसको जाके सिक्योरिटी मिलती है। वो कहती है मुझे भरोसा नहीं है, मुझे डर लगता है मुंबई पे। आज वो चली गई है वापस अपने मंडी। वो बॉम्बे मुंबई में रह नहीं सकती है क्योंकि उस पर इतने आक्रमण हो रहे हैं।
अरे जाना था आज उसको, अरे सात ही दिन परमिशन थी,
प्लीज आप मुझे बोलने दीजिए, please please Tiwari ji please बोलने दीजिए, ये मेरा समय है अब।
वो quarantine हो जाती ना, अरे वो क्वारंटाइन हो जाती आज, सात ही दिन की परमिशन थी।
तिवारी जी प्लीज बोलने दीजिए, अब ये मेरा समय है। आज वो मुंबई रहते हुए उसको डर लगता है, उसका ऑफिस तोड़ दिया गया, अब बीएमसी उसके घर पे अटैक करती है, उसके घर का घर तोड़ना चाहती है। वो क्या करेगी मुंबई में? वो सांस नहीं ले सकती है मुंबई में। मैं तो बोलूंगी खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी।
हाँ,
एक अकेली लड़की है वो जो पूरे रणभूमि में लड़ रही है।
उसकी चाची है, चाची वाली चाची नहीं है, उन्होंने फेसबुक पे बोला है झांसी वाली रानी मेरी चाची नहीं है,
ठीक है, पूरी जनता उसके साथ है, पूरा मीडिया उसके साथ है, पर रणभूमि में वो तो अकेली लड़ रही है। प्लीज तिवारी जी, अभी ये आपका समय नहीं है बोलने का, मेरा समय है।
नहीं अंजना जी, तिवारी
तिवारी जी
तिवारी जी सबके बीच में
जी के आवाज को बंद करना
प्लीज बीच में
बोलिएगा क्या?
चाहिए,
मत बोलिए, प्लीज मुझे
मुझे लगा था कि
ये हर जगह
बोलने दीजिए।
आपके फेवरेट संबित
गुंडागर्दी करते हैं।
हाँ, वो वो सही मायने में
पात्रा ही हैं, आप किसी को नहीं बोलने दे रहे। प्लीज
अंजना जी सही मायने में मणिकर्णिका है वो, सिर्फ रियल लाइफ की मणिकर्णिका नहीं, रियल लाइफ की मणिकर्णिका है।
मेहता। हाँ नुपुर। इफरा जान,
आज वो मिसाल है सारी महिलाओं के लिए, हिंदुस्तान की सारी महिलाओं के लिए वो एक मिसाल है कि वो महिला शक्ति का मिसाल है। तो कंगना की एक एक बात ठीक है और उसको मुझे लगता है कि केंद्र सरकार से उसको जरूर न्याय मिलेगा।
इफरा जान,
Justice will prevail for Kangana from the centre.
जो नुपुर मेहता कह रही है, इफरा
अगर मुंबई
कंगना जी वही
जान
सरकार नहीं देगी तो केंद्र सरकार देगी उसको जस्टिस।
महिला है,
बोलिए। इफरा,
कहीं कंगना जी वही महिला है जिन्होंने हर महिला की इज्जत उछाल के अपना करियर बनाया है, चाहे वो रिया चक्रवर्ती हो, चाहे वो जिया खान हो, चाहे वो दीपिका पादुकोण हो, जो हर
बराबर है।
कौन सी इज्जत उछाली?
महिला की इज्जत उछा के जी, रिया चक्रवर्ती को बार बार मर्डरर कहा, वो इज्जत उछालना नहीं होता।
कैसे इज्जत उछाल दी, कैसे?
जिया खान को बोला कि जिया खान की सुसाइड पे बोला कि अरे ये तो डिप्रेशन में थी, इसको किसी ने कुछ नहीं किया, वो औरत की इज्जत उछालना नहीं होता। जो महिला हर महिला की इज्जत उछाल के अपना करियर बना रही है, माफ कीजिएगा, उसको महिला विक्टिम कार्ड खेलने का कोई अधिकार नहीं
आ रही हूँ संबित जी, आ रही हूँ।
कंगना ने किसी की इज्जत नहीं उछाल के अपना करियर बनाया, दृढ़ मेहनत से
है। जहां तक आप बिल्कुल
बराबर है,
उसने अपना करियर बनाया है।
बनाया है, जिया खान का बनाया है, दीपिका पादुकोण
बराबर है,
आपको क्या पता कितना स्ट्रगल किया उस लड़की ने।
का बनाया है, दीपिका पादुकोण का बनाया है।
बराबर
हिमाचल से आई हुई, एक
अब कंगना
है,
गांव से छोटी सी लड़की आई हुई, पंद्रह साल में आज वो सुपरस्टार
जी जी अब कंगना जी बात
बराबर बोल रही है,
बन जाती है।
करती है, अब कंगना जी
आप ये कैसे बोल सकती है कि उसने महिला की इज्जत
बराबर बोल रही है,
बात करती है।
उछाली है?
मैम मेरा
आपको शर्म आनी
बराबर
टाइम है, मुझे बोलने दे
चाहिए। आज की डेट में
बोल रही है।
दीजिए, जैसे मैंने आपको बोलने दे दिया था
हिंदुस्तान की सारी महिला उसके
ठीक है इफ्रा, पूरा कर ले
जी।
सहयोग में है, उसको सपोर्ट
फिर जवाब दीजिएगा।
अब बात
करती है।
नुपुर
करती है जी, हिंदुस्तान की महिला जो है उसके साथ खड़ी नहीं है, जो एक अपॉर्चुनिटिस्ट है, जो बीजेपी के लिए, बिहार के लिए पॉलिटिकल कैंपेनिंग कर रही है। माफ कर दीजिएगा, अब तो छोटे छोटे बच्चे को भी दिख रहा है आप किसका समर्थन कर रही है।
इफरा जान जी, कोई इज्जत, कोई किसी की इज्जत नहीं उछाली है उसने किसी महिला की।
जहां तक बात करती है, आप लोगों ने तो रिया चक्रवर्ती के पीछे सी बी आई को भी लगा दिया, ई डी को भी लगा दिया, पंद्रह पंद्रह करोड़ लगा दिए, वो कहाँ गया?
आप किसका समर्थन कर रही हैं? आप महाराष्ट्र सरकार का समर्थन कर रही हैं या आप ड्रग पेडलर्स का समर्थन कर रही हैं?
और मेन बात, मेरा बस एक सवाल है अंजना जी, अगर अगर हम लोगों ने अगर हम लोगों ने लेफ्ट की विचारधारा के लोगों ने मुंबई को पी ओ के बोल दिया होता और यहाँ की पुलिस फोर्स को खाकी पहनने वालों को बाबर की सेना बोल दिया होता, इन भाजपा वालों ने तो टीवी पे बुफोर्स चला दिए होते, इन्होंने तो टीवी पे तोपें चला दी होती, इन्होंने तो राजद्रोह देशद्रोह के एक एक कानून हम पे लगाया होता, I P C की धारा की किस किस धारा के तहत इन्होंने हमको अरेस्ट कर दिया होता, जब अमूल्या लियोन।
आप ड्रग माफिया का समर्थन कर रही हैं? हाँ, तो वो तो बोला ना, शिवसेना को बोला कि औरंगजेब जैसे काम करते हैं ये लोग। मानते छत्रपति शिवाजी राव को है, पर औरंगजेब जैसे काम करते हैं, बोला ना।
लेकिन आप लोग आप लोग तो बीजेपी की गंगा में धुले हुए हैं, तो आप लोग पी ओ के कहे कुछ नहीं, हम लोग कुछ
नहीं, आप आपने ये बताया कि उसने सबके
ठीक है, आ रही हूँ।
कहे तो यू ए पी ए,
ऊपर कीचड़ उछाला, सबकी
ठीक है, अब जवाब सुनिए, अब जवाब
एन एस ए,
इज्जत उछाल के
सुनिए।
हम
संबित
वो आगे बढ़ी।
लोग कुछ बात
पात्रा, चूंकि
मेरे को
करेंगे
संबित
बताइए कि किस महिला की उसने
यू ए पी ए,
पात्रा वो सीधा
इज्जत उछाली?
एन एस ए,
बीजेपी पर आरोप लगा
बीजेपी पे बहुत आरोप लगे हैं, मैं
आप कैसे
रही हैं।
जवाब देता हूं।
कर रही है मैम, शर्म नहीं आती
आप लोग कंगना के
किस महिला की इज्जत उछाली
आपको?
कंधे पर रखकर महाराष्ट्र सरकार पर फायरिंग कर रहे हैं।
उसने? इफरा जी बताइए।
इसके बाद अर्शी खान और शुभ्रांशु जी मैं आऊंगी।
आ, मैं मैं इसका जवाब
उसके इलीगल ऑफिस को तोड़ना,
वो कह रहे हैं आप आप कंगना के
मैं, मैं
उसके इलीगल ऑफिस को तोड़ा गया मैडम,
कंधे पर बंदूक रखकर फायरिंग कर रहे हैं। इसके बाद आऊंगी आकाश जी, आकाश जी आऊंगी जल्दी से।
उसके इलीगल kangana
संबित पात्रा, संबित
मैंने सब
कोई
ranaut के
जी
मैंने बड़े
इलीगल ऑफिस को
इलीगल ऑफिस नहीं था,
मैंने बड़े बड़े ध्यान से सुना।
तोड़ा गया, वो अपने इलीगल
कोई इलीगल ऑफिस नहीं था।
एक सेकंड एक सेकंड एक
आप
ऑफिस को,
सेकंड
प्लीज अपने आंकड़े
उसके बाद
एक सेकंड,
सुधारिए इफरा जी,
वो
एक सेकेंड,
ओहो,
अपने इलीगल ऑफिस
अपना होमवर्क करके आइए नेशनल news पे।
ये
को राम मंदिर से
अंजना जी
कोई ऑफिस इलीगल नहीं था।
कंपेयर कर दिए।
जरा, अंजना जी मैं जरा आ जाऊं अगर
इमेजिन कर लीजिए अंजना जी,
अब जवाब तो
लड़ाई बंद हो
अगर
सुनिए,
गई हो तो।
मैं अपने
बीजेपी पे बहुत
बयालीस करोड़ रुपए
इलीगल
सारे आक्षेप लगे
का ऑफिस लिया था
ऑफिस को
हैं।
उसने,
एक साथ
राम मंदिर से कंपेयर
इलीगल ऑफिस लेगी
मत बोलिए,
कर लूं।
वो।
एक साथ मत बोलिए, मैं भी नहीं समझ पा रही हूं तो दर्शकों पर क्या बीत रही होगी। एक एक करके बोलिए। इफ्रा आपने जो कहा है उसका जवाब ले रही है ना, सुनिए एक सेकंड, मैंने सुन लिया।
देखिए अंजना जी, आप समझ लीजिए, अगर मैं अपने लेफ्ट की
वो कह रही है कि
बयालीस करोड़ का ऑफिस
विचारधारा
अगर कोई
था
इफरा जी
लेफ्ट
के लोग
आपने
पार्टी वाला
इफरा जी, इलीगल
बोला, अब दूसरों को
पी ओ के
ऑफिस नहीं था वो,
स...
बोल देता मुंबई को
औरत का इलीगल
इलीगल ऑफिस को
तो अभी तक
ऑफिस था तो अभी तक क्यों नहीं तोड़ा गया?
राम मंदिर से कंपेयर करेंगे? अगर हम लोग अपने इलीगल ऑफिस को कश्मीरी पंडितों के मकानों से
आर पार की लड़ाई हो जाती। अब जवाब सुनिए ना इफ्रा,
अरे ये क्या, ये
कंपेयर करेंगे?
जवाब तो सुनिए।
क्या ये क्या हो रहा है? सब लोग
संबित जी बोलिए,
इफ्रा जी,
यहाँ पर अपने अपने
संबित जी जवाब दीजिए।
आपको राम मंदिर से क्या तकलीफ है?
समय पे बोलते रहते हैं, कोई सुनने दूसरे को तैयार नहीं है।
संबित जी
डिबेट्स बिगड़ गए हैं बहुत।
बोलिए बोलिए,
चलिए देखिए, नंबर एक, देखिए
इफ्रा जी, आपको राम मंदिर से क्या तकलीफ है?
नुपुर जी, आप किसी को बात करने देंगी तब ना,
अंजना जी, अंजना जी और इफ्रा, अंजना जी इफ्रा जी से जरा रिक्वेस्ट है कि वो दूसरों को बोलने दे, तो बाकी लोग भी वेट कर रहे
जवाब दीजिए, जवाब दीजिए। हाँ
नहीं, आप सही बात करिए ना।
हैं।
कभी आप बोलते हैं कि ऑफिस इलीगल था, आप अपने आंकड़े ठीक करिए, आप अपनी जानकारी लेके आइए सही।
पहली बात है इफ्रा जहां जी, मैं बात कर ही कहां रहा हूं, आप बोली जा रही हैं। अंजना जी मुझे लगता है मुझे लड़ना भी नहीं है, आप लोग debate करिए, ठीक है भाई, मुझे लड़ना नहीं है आपसे। इसी इफ्रा जहान से पूछिए, ये अभी सरजिल इमाम और उमर खालिद के पक्ष में खड़ी हो जाएंगी, वो उनको देशद्रोही नहीं बोलेगी।
नहीं नहीं संदीप जी, मैं इफ्रा जी से बोल रही थी, आप बोलिए संदीप।
कंगना इनके लिए देशद्रोही है, मगर उमर खालिद इनके लिए देशभक्त है। इफ्रा जहान के लिए तो याकूब मेमन देशभक्त था और सरजील इमाम तो बहुत बड़ा देशभक्त था, मगर kangana ranaut जो है वो सबसे बड़ी आतंकवादी है।
जवाब देने दीजिए। जी,
ये ये इफ्रा इफ्रा जहान जैसे लेफ्टिस्ट और जो इस्लामिस्ट हैं, इन लोगों की इन लोगों की बात क्या सुनने को रखा है? इनको तो कोर्ट ने लताड़ लगाया हुआ है, इनकी बात मैं क्यों सुनूं बैठ के? और
बिल्कुल
जवाब दे देती हूँ अंजना जी।
जहां तक बिहार की राजनीति का सवाल है, क्या बिहार की राजनीति है?
जी,
देखिए, महाराष्ट्र की पुलिस ने बिहार की पुलिस को जिस प्रकार से क्वारंटाइन किया था उसको तो कोर्ट ने लताड़ा, मगर खैर इफरा जहां जैसे लोगों तो सुप्रीम कोर्ट पे भी भरोसा नहीं करती हैं, तो इनसे मुंह लगा के कोई लाभ नहीं है।
जवाब दे लेती
मैं मगर एक बात कह दूं यहां पे, नहीं नहीं अंजना जी एक एक करेक्शन करिए।
बिल्कुल, मैं संदीप जी से सहमत हूँ।
अंजना जी, बार बार कहा जाता है कविता में, अंजना जी कविता में बार बार कहा जाता है खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। इसको अमेंड कर लीजिए क्योंकि तीन महिलाएं हैं। क्यों? मर्द की तरह लड़ने से ही कोई रानी बनती है झांसी की। खूब लड़ी दुर्गाणी वो तो झांसी वाली रानी थी। अगर पुरुषों से भी महान कोई है और पुरुषों से भी अधिक बलवान कोई है तो वो दुर्गा देवी है, एक महिला है।
हम्म
खूब लड़ी दुर्गाणी वो तो झांसी वाली रानी थी।
बिल्कुल।
पुरुषों की तरह लड़ने से महिला महान नहीं बनती है, महिला की तरह लड़ने से ही महिला महान बनती है। इसलिए मैं आज कंगना के लिए भी कहूंगा, पुरुषों की तरह लड़ने की आवश्यकता नहीं है। आप जिस प्रकार लड़ रही हैं, अकेली एक सत्ता के लिए जिस के खिलाफ जिस प्रकार खड़ी हैं, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और हम सबको, जिनके पास मस्तिष्क है, जिनके पास दिल है, एक अकेली औरत की लड़ाई में खड़ा होना चाहिए।
आकाशदीप जी ठीक है, ठीक है। आकाशदीप जी, kangana ranaut के साथ हैं आप?
मैं मैं कंगना की कई बातों से सहमत नहीं हूं। उसने जो लाइट दिलाई, जो फोकस में चीजें लाई, ठीक था। कहीं ना कहीं उनको लाइन ड्रॉ करके रुक जाना चाहिए था, वो भी नहीं रुकी। आज भी जाते जाते फिर उंगली करके चली गई।
कहां थी वो लाइन? कहां थी लाइन? लाइन कौन सी थी?
क्या आप क्या आपने के सुशांत के ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए कि मेरे साथ अन्याय हो रहा है। गवर्नर को जब कल मिली और उन्होंने बाहर आके इंटरव्यू दी कि कोई पॉलिटिकल बात नहीं है, मैं एक आम नागरिक के साथ गई, तो कल की उस बात पे किसी ने कुछ नहीं बोला।
जब उनके ट्वीट या इंटरव्यू में कहीं कोई भड़काऊ बात होती है, कारण कोई भी हो Anjana, you know choice of words दोनों तरफ से रॉन्ग जा रहे हैं। तो मैं बार बार एक ही कह रहा हूं, आज का भी debate आपका सुन रहा हूं तो मुझे लग रहा है कि बात अब पूरी पॉलिटिकल हो गई है। कंगना एक मोहरा है, मैं नहीं कह रहा हूं कि बीजेपी इस मोहरे को चला रही है या शिवसेना इस मोहरे को गिरा रही है, लेकिन उसकी बातें एक पॉलिटिकल मोहरा बन चुकी हैं।
क्यों सोचते हैं आप ऐसा?
जरूरत क्या है हमको kangana ranaut का फोकस पे हम क्यों आ गए हैं?
ठीक है, ठीक है, बीजेपी बीजेपी अगर उस मुद्दे को अपने तरीके से, एक सेकंड, सवाल सुनिए, सवाल सुनिए, सवाल सुनिए, ये हो सकता है बीजेपी उनके मुद्दे को अपनी तरह से भुना रही है, लेकिन आपको क्या सोचने पर मजबूर करता है
ना उसका चाइना, ना उसका कोविड, ना उसका सुशांत से लेना देना है। कंगना का लेना देना ना कोविड से है, ना चाइना से है और ना सुशांत से है।
मैं जवाब दूंगा इसका,
कि Kangana Ranaut doesn't have a mind of her own? वो आपको क्यों ऐसा लगता है कि वो मोहरा है, वो कठपुतली है?
Everybody has a mind. अगर सब लोग बोल पड़ेंगे तो हाल क्या होगा?
क्यों अपना दिमाग नहीं है क्या उनका? एक महिला का अपना दिमाग नहीं होता है क्या?
हर एक के पास अंजना, सबके पास माइंड है। अगर सब लोग बोल पड़ेंगे तो कितना केओस होगा।
फिर तो तो फिर तो फिर मतलब आपसे पूछ
दस लाख से ज्यादा इलीगल
मैं मैं इस पर जरा उत्तर देना चाहूंगा,
कर लिखें वो, आप कह रहे हैं कि आपसे पूछ कर लिखें।
दस लाख से ज्यादा दस लाख से ज्यादा इलीगल कंस्ट्रक्शन है, तो अब आप हमारे गवर्नर साहब दस लाख लोगों को मीटिंग देंगे? मैं कह रहा हूं कि व्हाट सी जो रेड फ्लैग उन्होंने उठाया, अच्छा किया, अच्छा किया, फोकस में लाया।
नहीं, राज्यपाल साहब तो सोनू सूद से भी मिले।
लेकिन आज की डेट में
माइग्रेंट लेबरर्स जो हैं, जो रोजमर्रा के जो कामगार थे, जिनको लोगों ने घरों तक पहुंचाया, ऐसे कई लोग हैं।
कौन, वो एक अलग मुद्दा था, वो एक नॉन पॉलिटिकल वो एक नॉन पॉलिटिकल हेल्पफुल मुद्दा था।
अरे सुनिए ना सर, सुनिए, आप यही है ना, अपना सोच क्या है वही बोलिएगा। मेरा सवाल तो सुनिए, काउंटर आर्ग्यूमेंट के बिना बहस थोड़ी होगी, काउंटर आर्ग्यूमेंट तो होगी ना।
मैं इस पे जवाब देना है।
बोलिए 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 बोलिए।
सोनू सूद, सोनू सूद, कई से कई लोग ऐसे हैं जो पूरे देश में ऐसे कामगारों को उनके घरों तक पहुंचा रहे थे, लेकिन राज्यपाल सोनू सूद से मिले तो फिर आप बताइए कि अब उस समय बोला गया कि ये तो बीजेपी का एजेंडा चला रहे हैं सोनू सूद, सरकार को बदनाम करने के लिए कह रहे हैं, खूब किया, क्या बात कर रहे हैं आप?
हाँ जी, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, हमने कभी नहीं कहा, नहीं हमने नहीं कहा।
तो फिर सोनू सूद से भी मिले ना राज्यपाल, तो वो बीजेपी के जैसे नहीं थे, वैसे ही अगर अगर कंगना अगर कंगना
बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह, बिल्कुल मिले। और वो एक वो एक अंजना, मैंने सुना आपकी बात सुनी, बट वो कोविड के दिनों में वो कोविड के दिनों में एक वो कोविड के दिनों में एक बहुत जरूरी मुद्दा था।
अरे वो खुद से पंगा ले रही है, वो खुद से पंगा ले रही हैं।
We appreciate that. उसको हम पॉलिटिकल कलर नहीं देना चाहते।
हम्म
अगर किसी ने दिया है तो वो रॉन्ग है।
हम्म
लेकिन अभी मैं कह रहा हूं, हमारी देश में सुशांत सिंह राजपूत, चाइना, कोविड के इशू छोड़ के हम कंगना क्यों डिस्कस कर रहे हैं?
आ, इस पे इस पे मैं जरा आना चाहूंगा।
ठीक है, आपको आप
हम कंगना क्यों डिस्कस कर रहे
अंजना जी मैं
आप कोविड कोविड
हैं?
जवाब दूं प्लीज?
पे डिस्कशन चाहते हैं क्या?
अरे कोविड हो, चाइना हो, सुशांत सिंह राजपूत हो, पूरा फोकस जा पूरा focus number,
तो बताइए सर, कोविड के कितने मामले हैं देश में आज बताइए, आज बताइए। आपके पास नंबर है, आपके पास नंबर है, आपने जानकारी इकट्ठा की है, कितने केसेस हो गए हैं देश में?
we are closing into one lakh cases a day and we are discussing Kangana.
तैंतालीस लाख Plus हो गए हैं।
Why? Why?
और ये खबरें आपको कहीं और से नहीं, आज तक से ही पता चलती हैं।
Yes, I know. That's why I said closing in on one.
यहीं से पता चलती है।
लेकिन आप मुझे बोलिए हम कंगना
आ, मैं जरा आकाशदीप जी का जवाब
और आप आप
क्यों डिस्कस
दे सकता हूं,
जान के debate के लिए आते हैं, आपको पता था कंगना पर debate होना है।
कर रहे हैं? जी नहीं,
अब कंगना पर जब आपकी दलीलें कमजोर होने लगी तो आप कोरोना कोरोना रोने लगे।
कंगना की ही बात कर रहा हूं मैं। कंगना नहीं, बिल्कुल आप डिसाइड करोगे कमजोर होने लगी।
यही तो प्रॉब्लम है ना सर, यही प्रॉब्लम है।
मैं कह रहा हूं कंगना ने कंगना ने जो फोकस डाला अच्छा है, लेकिन कहीं तो लाइन ड्रॉ कीजिए, वरना आप एक पॉलिटिकल मोहरा बन जाएंगी,
मैं इसका जवाब देना चाहूंगा।
सब पॉलिटिकल
अंजना जी प्लीज।
सब पार्टीज एक दूसरे से बात करेंगी।
मोहरा ही बन रहे हैं। बस आकाशदीप जी एकदम एनलाइटेंड आदमी है जिनको सब कुछ ठीक दिखता है।
ना ही उनको कोविड पे कोई अपडेट है।
अर्शी खान, अर्शी खान, अर्शी खान आपके पास आते हुए, क्या कंगना ने वाकई, जैसा आकाशदीप जी कह रहे हैं, बेवजह का एक बवाल क्रिएट किया जो कि आसानी से मामला सॉल्व हो सकता था या बातचीत के जरिए क्या किया?
बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए देखिए मुझे एक मिनट बोलने दीजिएगा, प्लीज प्लीज बोलने दीजिएगा।
बिल्कुल नहीं, अभी मैं सवाल पूछ रही हूं।
ये जो खूब लड़ी मर्दानी झांसी वाली रानी का जो उन्हें टैग दिया जा रहा है, तो मैं आपको ये बता दूं कि झांसी वाली रानी ने कभी भी इंडिया को ब्रिटिश से कंपेयर नहीं किया है। उन्होंने पोक बनाया, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर बोला है और वो शहीद हो गई थी। ये तो इनकी जो लैंग्वेज है हमारे सी एम के लिए जो लगातार बोले जा रही हैं, वो सबसे पहली बात गलत है। और संबित पात्रा कह रहा है कि अगर लोग गवर्नमेंट के खिलाफ हैं तो सर गवर्नमेंट चेंज कर दूं ना, इतना ज्यादा दिक्कत हो रही है। कोविड के ऊपर तो कभी बात होती नहीं है आपकी तरफ से। आप बी जे पी के स्पोक पर्सन होकर कभी भी कोविड के लिए, इन सब चीजों के लिए लड़ने के लिए, आप कंगना के लिए तो आकर हमेशा बैठ जाते हैं।
संबित जी को दिखाइए।
अर्शी, वो तो वो मुंबई छोड़ के चली गई, नहीं तो वो
कंगना के लिए सारे बी जे पी के लोग आ गए
संबित
भी झांसी
बैठ गए।
जी जवाब दीजिए,
की रानी की तरह शहीद ही हो जाती।
जबरदस्ती लाया गया है लगता है आज।
संबित जी जवाब दीजिए।
संबित पात्रा, लिसन टू मी,
वाई प्लस सिक्योरिटी
आपके केंद्रीय
आज आप कंगना को
किसको मिलती है?
मंत्री बोलने लगते हैं
सपोर्ट
मैं जवाब दे रहा हूं,
जिसको
प्रेसिडेंट रूल लगा
कर रहे हैं
जान का खतरा होता है।
दो, क्यों भाई?
पीओके पे, लेकिन आप राहुल गांधी की बात सामने लेकर आ रहे हैं क्योंकि वो कांग्रेस से है, लेकिन आप कंगना को सपोर्ट कर रहे हैं पीओके पे।
चलिए जरा जरा मैं जवाब देता हूं ध्यान से, मैं जवाब दे दूं अंजना जी, या सब लोग चिल्लाते
ठीक है, जवाब सुनिए प्रगति जी,
और मैं आपको सबसे पहली चीज बताऊं कि
रहेंगे इसी प्रकार?
अर्शी जी,
kangana ranaut पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर बोल रही है।
देखिए मेरे से जवाब पूछा गया, अब मैं ही जवाब दूंगा ना।
कभी भी झांसी की रानी ने ब्रिटिश से इंडिया को कंपैरिजन नहीं किया है, तो I am
खान खान मैडम, अब मैं ही जवाब दूंगा मैडम, सुन लीजिए।
अर्शी खान,
so sorry, उन्हें कंपेयर मत कीजिए।
ठीक है ठीक है ठीक है, आप सुन लीजिए, सुन लीजिए मैडम, मैडम सुनिए।
अर्शी, हाँ, संबित पात्रा जी,
अंजना जी, मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूं, आपकी इजाजत हो तो।
यस सर, यस सर।
अंजना जी, अंजना जी, ये आप लोगों ने बंदूक लगा के इनको debate पे बुलाया है क्या? ये सारे लोग कोविड पे debate करना चाहते थे और जबरदस्ती आके आपने इनको बैठाया है कंगना पे।
आप कितना अच्छे से बात करते हैं संबित पात्रा, संबित पात्रा आप बहुत अच्छे से बात करते हैं, लेकिन आप जिस तरीके की बात करते हैं ना वो गलत करते हैं।
ये जरूर जरूर आप लोगों ने कुछ छड़ी, ये ये कैसे बैठाया, ये कैसे? नहीं नहीं नहीं, मेरे तो, अरे मैं आपत्ति आज तक से कर रहा हूं मैडम, आपको तो मैं बिल्कुल मैं मैं आपको नमन कर रहा हूं, आपको नमन कर रहा हूं और मैं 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 आज तक के ऊपर आक्षेप लगा रहा हूं कि ये सारे भले मानस जो हैं, ये madam you are such a such a literate ma'am ma'am आप ऐसे बीच में क्यों चिल्ला रहे हैं?
आप कंगना को पीओके पे सपोर्ट कर रहे हो, राहुल गांधी को निशाना साध रहे हैं आप। मैं भी आपको नमन कर रही हूँ सर, लेकिन आप कंगना को सपोर्ट कर रहे हैं पीओके पे और राहुल गांधी की बात लेकर आ रहे हैं sir.
आप, आप राहुल गांधी के
Sir sir sir, oh my God
अर्शी जी जवाब
fan हैं, अच्छी बात है मैम, मुझे बोलने दीजिए ma'am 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 please ma'am ma'am ठीक है, मैं बहुत शरीफ हूं और राहुल गांधी के आप फैन हैं, मुझे बोलने दीजिए।
sir, आप बहुत शरीफ हैं sir, आप बहुत अच्छे हैं sir. जी जी सर, जी जी, carry on sir, it's yours, it's yours, it's yours sir.
I don't want to shout ma'am, did I did I shout ma'am when you were speaking?
No no, I am not shouting, I I don't think so, I am so sorry अगर आपको ऐसा लगा है तो।
मैंने चिल्लाया मैम जब आप बोल रही थी तो? मैम प्लीज वेट करिए, लेट मैं मैं बोल लूं, आप मैं बोल लूं फिर आप
मैंने अपनी बात रखी है कि अगर इंडिया के लोग
ठीक है, जवाब सुन लीजिए।
बोलिएगा।
ऐसा सोच रहे हैं तो government change कर दो।
Thank you ma'am, मैं बोल लूं मैम, मैं बोल लूं फिर आप बोल लीजिएगा, मैं नहीं चाहता हूं कि दर्शक कुछ समझ न पाए।
Most welcome sir, most welcome. Ji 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 sir, ji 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 ji, come on come on.
Thank you thank you thank you thank you thank you. Number one Anjana, पहली कंप्लेंट तो है, इसमें से कई इस debate में कई ऐसे पैनलिस्ट हैं जो यहाँ कंगना के बारे में debate करना नहीं चाहते थे, कोविड के बारे में डिस्कशन करना चाहते थे, तो आपने इन सबको लगता है गन बंदूक गन पॉइंट पे बुलाया हुआ है। दूसरी बात है, यहां पर कहा गया, मुझे आपत्ति है इस बात से कि एक लाइन कंगना को ड्रॉ करना चाहिए था। हमेशा ऐसा क्यों होता है कि एक महिला को ही लाइन ड्रॉ करना पड़ता है? एक पुरुष उसको हरामखोर बोल देता है, कुत्ता बोल देता है, वो लाइन नहीं ड्रॉ करेगा। वो सरकार लाइन नहीं ड्रॉ करेगी, जो सरकार कहती तो आके तो दिखाओ, जबड़ा तोड़ते हैं तुम्हारा, वो लाइन ड्रॉ नहीं करेगा। लाइन ड्रॉ करना होगा तो लाइन ड्रॉ केवल एक महिला को करना होगा, हमेशा से ही, सदियों से लाइन ड्रॉ महिला को ही करना होगा।
सेना बोलती है उखाड़ दिया,
आप
सर
उनको लाइन
महिला को, ये देखिए सारे लोग चिल्लाना शुरू कर देंगे।
मैं फिर से बोलती हूँ, सर मैं फिर से बोलती हूँ, हरामखोर का मतलब क्या होता है सर?
नहीं नहीं, आप लोग कैसे आप लोग कैसे पैनलिस्ट हैं जो हरामखोर को सपोर्ट कर रहे हैं, जो आप हरामखोर और कुत्ते शब्द को सपोर्ट कर रहे हैं।
सर हरामखोर का मतलब क्या होता है सर? हराम पीओ को पीओके को आप ही तो सपोर्ट कर रहे हैं सर, आप ही तो पीओके को सपोर्ट कर रहे हैं
मुझे तो इस बात मुझे तो इस बात पे मुझे इस बात पे शर्म आ रही है कि आप जैसे लोगों के साथ, हिपोक्रिट्स के साथ, दोगले चरित्र के लोगों के साथ मुझे बैठ के debate करना पड़ रहा है।
सर। मुझे भी शर्म आ रही है आप पर, आप पर शर्म आ रही है। आप राहुल गांधी को ला रहे हैं और कंगना को सपोर्ट कर रहे हैं आप।
मुझे शर्म आ रही है कि आप सपोर्ट कर रही हैं कंगना को, जो हरामखोर कहा गया आप उसको सपोर्ट कर, आपको शर्म आ रही है, आप उठ के चले जाइए ना, अब बिल्कुल गलत बात है, चले जाइए।
मुझे भी शर्म आ रही है सर, मैंने मुंह छुपा लिया, आपने बहुत गलत बात बोल दी सर। सर मैंने अब शर्म के मारे अपना मुंह छुपा लिया, आपने बहुत गलत बात बोल दी।
और मैडम शायद खान मैडम जानती नहीं है, बार बार बोल रही है पीओके पाकिस्तान ही, इनको समझाइए पीओके हिंदुस्तान का हिस्सा है। मैडम आप आप पीओके का फुल फॉर्म जानती हैं?
अरे पाकिस्तान, लेकिन लेकिन टोंट का है सर, टोंट का है, इतना ज्यादा बेवकूफ हमें मत समझिए।
नहीं, आप जानती है पीओके का फुल फॉर्म? नहीं, पहले इनका जीके टेस्ट होगा।
या आप बीजेपी की भाषा कहीं और सिखाइएगा सर।
नहीं मैडम, पहले खान मैडम का जीके टेस्ट होगा। Madam what is the full form of P O K?
नहीं नहीं आ, नहीं नहीं, हम मेरा जीके टेस्ट करने की जरूरत नहीं है, आप अपना जीके दिखाइए।
पीओके का फुल फॉर्म क्या है? आप बार बार बोल रही है पाकिस्तान पाकिस्तान। नहीं नहीं, आप पहले पीओके का फुल फॉर्म बताइए।
आप राहुल गांधी को तो बोल रहे हैं कि राहुल गांधी ने स्टेटमेंट दिया, ये गलत दिया, लेकिन आप मुझसे काउंटर क्वेश्चन मत कीजिए।
अरे इनको पूछिए, ये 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 राहुल गांधी राहुल गांधी क्यों कर रही है? मैडम मैं तो राहुल गांधी के बारे में कुछ बोल नहीं रहा हूं।
मेरा क्वेश्चन आपसे सर ये है कि अगर जो गवर्नमेंट पसंद नहीं करते तो आप government चेंज कर दीजिए, आप चेंज कर दीजिए, आप चेंज कर दीजिए।
आप मैंने how why are you so fascinated with Rahul Gandhi? आप राहुल गांधी से इतने फैसिनेटेड क्यों हैं? मतलब राहुल गांधी, राहुल, मैं तो राहुल गांधी का नाम भी नहीं ले रहा हूं। मैंने कहा राहुल गांधी का नाम लिया?
आपने लिया अभी,
आप इतना
अर्शी खान,
आपने लिया, आपने लिया,
राहुल गांधी राहुल गांधी क्यों कर रही हैं, क्यों कर रही हैं?
अर्शी खान, आप पीओके के बारे में क्या जानती हैं?
बिल्कुल बिल्कुल लिया आप, क्योंकि कंगना को सपोर्ट करें पीओके पे।
नहीं, पीओके के बारे में आप क्या जानती हैं अर्शी जी?
पी, पीओके का नहीं नहीं अभी इनसे पूछा जाएगा। पीओके का फुल फॉर्म बताइए मैडम।
जी मैं मैं पीओके के बारे में जितना भी जानती हूँ बहुत अच्छे से जानती हूँ।
आपने बार बार कहा कि पाकिस्तान है पीओके।
मुझे सुमित ये संबित पात्रा को बताने की जरूरत नहीं है, मुझे अपना जीके बताने की इनको जरूरत नहीं है जो यहाँ पर बैठ के बीजेपी के स्पोक पर्सन बनकर कंगना को सपोर्ट कर रहे हैं, तो मुझे जीके इनको बताने की जरूरत नहीं है अभी, वो भी इस टाइम फिलहाल।
नहीं, पीओके का फुल फॉर्म तो बताइए मैडम। नहीं, पहले पीओके का फुल फॉर्म पूछिए इनसे। इनको पीओके का पीओके का फुल फॉर्म तक पता नहीं होगा और ये पीओके को पाकिस्तान बता रही है। नहीं नहीं, आप पीओके को पाकिस्तान नहीं बता सकती है मैम। नहीं ma'am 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 आप पीओके को पाकिस्तान का हिस्सा नहीं बता सकती है।
तो आप कंगना को झांसी की रानी भी मत बोलिए सर। कंगना झांसी की रानी ने इंडिया को ब्रिटिश से कंपेयर नहीं किया था सर।
आपने यहां पर जो पीओके को पाकिस्तान का हिस्सा बताया है, आप पहले पीओके का फुल फॉर्म पढ़िए गूगल करके। मैं बता दूं पीओके का फुल फॉर्म क्या होता है।
नहीं बताऊंगी सर, बिल्कुल भी नहीं बताऊंगी। अब तो सर मैं बिल्कुल नहीं बताऊंगी, अब मैं बिल्कुल नहीं बताऊंगी, कोई जीके नहीं बताने वाली, अब मैं कुछ नहीं बताने वाली सर।
वो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है। पी मैं जानता जा, मैं जानता हूं आप बता नहीं पाएंगे, मैं तो बता रहा हूं, but I am trying to help you.
नहीं, मैं बताऊंगी ही नहीं, मैं बिल्कुल भी नहीं बताऊंगी, मैं बिल्कुल भी नहीं बताऊंगी।
मैं जानता हूं आप पीओके का फुल फॉर्म नहीं बता सकती हैं, मैं तभी आपको एजुकेट कर रहा हूं मैम।
आप कंगना को उस चीज पे सपोर्ट कर रहे हैं और दूसरों को नीचे गिरा रहे हैं।
पीओके का फुल फॉर्म है पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, मतलब वो कश्मीर का हिस्सा है जिसको Pakistan ने कब्जा रखा है, समझे?
ओह thank you sir. Ji sir, जी ji ji sir, Ji sir, जी आगे बताइए सर, मुझे याद रहेगा सर, बताइए
Thank you thank you, welcome ma'am, welcome. कोई बात नहीं है, ऐसे छोटी छोटी बातें मैं बता दिया करूंगा। और और, और मैं मैडम मैं हाँ मैडम मैं मैडम मैं दूसरी बात मैडम, आप हरामखोर जो बोला गया रिया को, इसको कंगना को, आप उसको सपोर्ट करती है मैम? महिलाओं को हरामखोर बोलना चाहिए, कुत्ता बोलना चाहिए?
सर। मैं हरामखोर का मतलब जानते हैं आप सर? हरामखोर का मतलब जानते हैं आप?
अच्छा, हराम क्या है मैडम?
हाँ बताइए मैडम, हरामखोर का मतलब क्या है?
सर आप बताइए ना, आपको तो आपका तो ठीक है, बहुत अच्छा है सर, आप कीजिए गूगल पे चेक कीजिए ना हरामखोर का मतलब क्या होता है सर।
अच्छा इनको च, च, नहीं नहीं मैं बिना मैं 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 बिना बिना गूगल में सर्च किए।
हराम और हलाल, one second hold on, one second hold on sir.
हाँ,
हराम और हलाल एक उर्दू का वर्ड है।
हराम फॉर हलाल, अच्छा अच्छा,
हलाल का मतलब होता है जो मेहनत करके खाता है, हराम का मतलब होता है निकम्मा और आलसी।
ओ my God,
समझे आप? पहले आप उर्दू के वर्ड्स पूछ कर आइए, फिर मुझसे बात कीजिए।
okay, naughty नहीं है मतलब, मतलब नॉटी नॉटी नहीं है, हरामखोर का मतलब नॉटी नहीं है, आलसी है।
Naughty? No, no, I don't think so. It's not naughty. No, sir, it's not naughty.
Oh, it is not naughty, it is आलसी।
Naughty अलग होता है, हरामखोर अलग होता है।
अच्छा, ये हरामखोर का एक नया मीनिंग आया है मार्केट में मैडम, आलसी।
जी संबित पात्रा जी सर,
ठीक है,
अगर मतलब कल से अगर आप कभी नहीं, कल अगर आप सुबह देर से उठेंगी सो के दस बजे, तो मैं आपको आलसी कह सकता हूं कल से? आपको आपके घर के लोग कहेंगे आलसी के बदले वो दूसरा वाला हलाल वाला शब्द कहेंगे?
बिल्कुल कह सकते हैं आप, क्योंकि आप चेक कर सकते हैं हरामखोर का मीनिंग क्या है सर।
चलिए आगे बढ़ते हैं,
उन्होंने जो भी कहा वो गलत
अच्छा चलिए, ट्विटर
आगे बढ़ते हैं।
कहा, लेकिन उस मीनिंग
नहीं नहीं नहीं
चलिए
जो उसका मतलब है वो मैं आपको बता रही हूँ
मैडम, मैडम आप इतने इंटेलिजेंट लोगों को आपने आज debate में बुलाया हुआ है,
शुभ्रांशु जी,
सर। आपसे ज्यादा इंटेलिजेंट कोई
इनको पीओके का फुल फॉर्म पता नहीं है,
शुभ्रांशु
नहीं है सर यहाँ पर, आपसे ज्यादा इंटेलिजेंट।
हरामखोर का मतलब होता है आलसी, वाह।
तिवारी जी फिर लगता है चिंता में चले गए, तिवारी जी चिंता में गए।
और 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 और, और कुत्ते का मतलब क्या होता है? कुत्ते का मतलब कहीं पेंगुइन तो नहीं है? नहीं, कुत्ते का मतलब पेंगुइन तो नहीं है मैडम।
शुभ्रांशु जी, आप आज निंदा करेंगे ये जिस तरह की भाषा शिवसेना इस्तेमाल कर रही है कंगना के लिए, और इस पर भी बोलिएगा क्योंकि उन्होंने पीओके एक बार फिर से कह दिया है।
अब ये कुत्ते का मतलब पेंगुइन बता देंगी।
शुभ्रांशु जी कार में बैठे हैं, शुभ्रांशु जी
मुझे बात करनी है।
आप मुझसे पूछ रही हैं?
आवाज जा रही है कि नहीं? हाँ बोलिए शुभ्रांशु।
हाँ हाँ सु, हाँ सुनिए सुनिए।
हाँ सुनाइए।
ऐसा है अंजना जी कि मन तो था मेरा कि मैं चौदह करोड़ बेरोजगार हुए लोगों पे बात करूं, बट चलिए कोई बात नहीं, कंगना के अंगना पे बात करते हैं। आपका जो मैं पीछे विजुअल देख रहा हूं ना, इसमें तीन चीजें दिख रही हैं। एक कंगना दिख रहा है, दूसरा बीएमसी दिख रहा है और तीसरा सेना दिख रहा है। तो मेरा सबसे पहला और बड़ा सवाल यह है कि कंगना के दफ्तर को गिराने के लिए बीएमसी जिम्मेदार है, आप जैसा कह रही हो और ऐसा मैं सुन रहा हूं और देख रहा हूं। तो सवाल यह पैदा होता है कि भारतीय जनता पार्टी बीएमसी में क्या कर रही है? तीस हजार करोड़ के बीएमसी के बजट में बयासी काउंसलरों के साथ भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है? इसका मतलब कंगना की बिल्डिंग गिराने की जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी है।
सबको जबरदस्ती लाया गया है आज के debate में, कोई आना नहीं चाहता था। मतलब
यह समझाइए देश को। सबसे पहली बात यह है कि कंगना के बिल्डिंग को गिराने का काम भारतीय जनता पार्टी की बीएमसी ने किया है। जो है वो भाजपा के हैं, तो एक्चुअली में दोनों जिम्मेदार हैं। पहली इंपॉर्टेंट बात। दूसरी इंपॉर्टेंट बात इंपॉर्टेंट बात दूसरी इंपॉर्टेंट बात एक सब
ये भाजपा ने बीएमसी बीएमसी किसके पास है और बीएमसी ने कंगना का बिल्डिंग गिराया है, मतलब ये बताइए, मतलब बिल्डिंग गिराना मतलब बिल्डिंग गिराना गलत है ना सुब्रांश जी?
और एक और बड़ी बात जो मैं सुन रहा हूं काफी देर से, हरामखोर नॉटी नॉटी चल रहा है, तो एक बात और बताता हूं।
ये तो बात सही है ना कि बिल्डिंग गिराना खराब है, गलत है, ये तो आप मान गए ना?
अरे भैया, देश में सुनिए संबित सुनिए, संबित सुनिए, पहले संबित सुनिए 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 सुनिए, रुकिए रुकिए रुकिए, चैन मत होइए, थोड़ा धैर्य से सुनिए।
बोलिए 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 बोलिए।
और ये काफी देर से नॉटी नॉटी और हरामखोर चल रहा था।
नहीं रुक, मैं तो रुका हुआ हूं, बल्कि आप ही गाड़ी में बैठे हुए हैं।
शब्द कहते हैं सपोर्ट मैं करूं ना करूं वो तो दूर की बात है। मैं लानत भेजता हूं, मैं लानत भेजता हूं उस देश के उस व्यक्ति पे जो बोलता है पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड। जो आदमी संवैधानिक पोस्ट की कुर्सी पे बैठ के प्रधानमंत्री अगर किसी के ऊपर व्यक्तिगत आलोचना करके पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड बोलना, तो हरामखोर और नॉटी बहुत ही छोटे वर्ड है, हो गया।
बहुत कमाल है अंजना जी, यहां एक महिला को हरामखोर बोल दिया और यहां पर लोगों में इतनी रत्ती भर की रत्ती रत्ती भर की इनकी नीयत नहीं है कि वो हरामखोर को भी ऑब्जेक्ट कर सके।
तो पहली बात ये देश को बताइए कि पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड
ठीक है,
मतलब ये
प्रधानमंत्री की
जवाब सुन लीजिए।
बताइए, ये हरामखोर को जस्टिफाई करने में लगे हुए हैं, उन लोगों के साथ आज हम debate कर रहे हैं, इससे दुखद क्या हो सकता है।
कुर्सी पर बैठते हुए नरेंद्र मोदी जी ने बोला था। है संस्कार आपके अंदर? संबित पात्रा, आपको शर्म आ रही है?
रत्ती भर मनुष्यत्व इन लोगों में नहीं है,
है आ रही है शर्म? बी एम सी में हिस्सेदार
पर यही तो है ना संबित जी,
रत्ती भर इन लोगों में रत्ती भर
भारतीय जनता पार्टी है,
आप पी ओ के को जस्टिफाई
इन लोगों में इच्छा नहीं।
तीस हजार करोड़ की पत्थर मलाई भारतीय जनता पार्टी खा रही है।
कीजिएगा। एक सेकंड एक सेकंड, आवाज नीचे कीजिए दोनों की। आप पी ओ के बोलना जस्टिफाई कीजिएगा और वो हरामखोर बोलना जस्टिफाई करेंगे। अब तो इशू बेस्ड कोई बात ही नहीं करता है। सवाल यह है कि आप लाइन के किस तरफ खड़े हैं।
जी नहीं नहीं, हम दोनों ही नहीं करना पसंद करेंगे।
पायल रोहतगी, पायल रोहतगी आ रही हूं तिवारी जी रुकिए, फिर एक सेकंड।
भारतीय सुनिए, अंजना सुनिए, अंजना सुनिए, सुनिए सुनिए अंजना जी
पायल रोहतगी, पायल रोहतगी, पी ओ के को जस्टिफाई करना भी तो गलत है ना। आप मुंबई को पी ओ के कैसे बोलेंगे? आप सभी लोग, और मुझे लगता है ज्यादातर लोग जो इस पैनल पे बैठे हैं मुंबई से, आप सबकी रोजी रोटी, आपका काम वहां पर है। दूसरी तरफ वो एक्सट्रीम भी है जिसमें अपशब्दों का इस्तेमाल हो रहा है, एक लड़की पर टूट पड़ी एक पूरी सरकार हर तरीके से। क्या आप कंगना के साथ हैं या आपको लगता है कि सरकार ने सही किया है? पायल जी,
देखिए, मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ कि कंगना का स्टेटमेंट वाज रॉन्ग, ये मैंने पहले भी कहा था, मगर P O K is a part of India. ऐसा नहीं है कि P O K is not a part of India.
उस बयान के साथ हम कतई नहीं है।
Sambit Patra आपको इंफॉर्मेशन दे रहे हैं कि P O K is a part of India.
Bombay सपनों की नगरी है, हर इंसान के सपनों को पूरा करती है।
Shubhranshu ji,
Mumbai compare नहीं कर सकते क्योंकि Mumbai is a part of India as of now, P O K is not a part of India as of now. ठीक है, ये बेसिक्स है स्टूपिड लोगों के लिए। रही बात शिवसेना की, शिवसेना के लोग जिस तरह से कंगना को अटैक कर रहे हैं वो गलत है।
ऑब्वियस
I think वो सरकार भूल गई है कि उनको चुना नहीं गया, उनको शायद गठबंधन का पावर मिला है, इसलिए वो लोगों के बारे में फिक्र नहीं कर रहे हैं। एंड उनको समझना चाहिए कि coming in power one time is not enough, you need to come in power again and again. जिस तरह से वो बिहेव कर रहे हैं, जिन लोगों ने उनको शायद अभी वोट किया है, आगे जाके वोट नहीं करेंगे, because आप बी एम सी के द्वारा एक लड़की का ऑफिस ब्रेक डाउन करें, जबकि आप सेम नोटिस मनीष मल्होत्रा
तिवारी जी को दिखाइए।
बिल्कुल नहीं करेंगे।
उसको देते हैं रिप्लाई करने के लिए और कंगना को सिर्फ चौबीस घंटे, तो कहीं ना कहीं ये एक रिवेंजफुल सरकार है जो बहुत ज्यादा गलत है।
हम्म तिवारी जी जवाब दीजिए। एकदम सीधा सटीक बोला है उन्होंने।
नहीं, बिल्कुल अच्छी बात की है। और आ,
उन्होंने कहा पी ओ के भी गलत है बोलना, लेकिन आप लोग जो कर रहे हैं ना वो ज्यादा गलत है क्योंकि आप सरकार हैं।
देखिए मेरी बात करने दो। मेरे सी एम हमारे मेंटर शरद पवार और सोनिया जी ये इस चीज को इंडोर्स नहीं करती है कि किसी लड़की को अभद्र शब्दों में बोला जाए, तो हम भी यहाँ डिसोन करते हैं। लेकिन आपके पैनल पर कोई बी जे पी के प्रवक्ता आके सबको बेशरम बोले, सबको गाली दे, सबका अपमान करे, ये भी गलत है। अंजना
गाली दिया, पी ओ के का फुल फॉर्म पूछना गाली होता है अंजना जी? पी ओ के का फुल फॉर्म गाली होता है और हरामखोर का मतलब आलसी होता है। मतलब ये कहां से सब आए हैं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
बहुत शरीफ इंसान है संबित पात्रा,
देखिए ये बीच में बोल,
मैंने तो
बहुत शरीफ इंसान है,
ये
पी ओ के का फुल फॉर्म पूछा जिसके बारे
इतना
ठीक है,
में वो जानती नहीं
पेशेंस है
तिवारी जी को पूरा
थी,
समझा
ना, इतना
कर लेने
ही है,
धैर्य
वो गाली हो गया।
दीजिए।
में भरा पड़ा है।
और आप और और हरामखोर का मतलब आलसी है।
ये कौन है लोग है?
नहीं नहीं आप बताइए,
अरे इनको
हरामखोर का
राहुल गांधी आलसी है तो
चुप तो करो,
थाली में खाया
राहुल गांधी को आप वो बता
अरे इनको चुप तो
उसी में छेद किया
सकेंगे?
करो।
नहीं नहीं मैं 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 खान मैडम से पूछता हूं।
पात्रा, चेक कर लो जाकर संबित पात्रा, संबित पात्रा check it
खान मैडम, आपने कहा कि हरामखोर का मतलब आलसी होता है, ये
अरे
now.
Congress
Tiwari ji को पूछ तो लेने
जिस
पार्टी में राहुल
दीजिए, आपसे पूछ
थाली में खाया उसमें
गांधी आलसी है,
रहे थे कुछ।
छेद किया संबित पात्रा।
तो राहुल गांधी को आप वही शब्द कहेंगे?
तिवारी जी
मैं एक, एक
नहीं
संबित पात्रा को
मेरी बात,
नहीं खान मैडम, आपने अभी कहा
कम सुनाई देता
आप बोलिए।
मैं
तिवारी जी आपकी आवाज
हरामखोर का मतलब तो
मेरी बात कर लूं।
जा रही है।
आलसी होता है, इसलिए कंगना के लिए ठीक कहा गया।
आ रही हूं संबित जी, एक सेकंड, तिवारी जी को बात पूरी करने दीजिए,
मैं बोलना चाहता हूं राहुल गांधी के
अरे कैसा,
इसके बाद फौरन आऊंगी।
कारण कांग्रेस हार गई, राहुल गांधी आलसी है, तो राहुल गांधी के लिए वो शब्द जरा
तिवारी जी, तिवारी जी
ये
कह के दिखाइए।
आओ तनी शुभ्रांश जी
आप
देखिए, ये देखिए, ये
रुको एक सेकंड जल्दी से।
आपके तो चहेते लीडर है राहुल गांधी,
आप सर,
अरे बोलिए बोलिए ना सर,
कह के दिखाइए,
आप पीओ को पीओके तो जाए लेकिन हरामखोर का पता करके
फिर किशोर जी आप बोल नहीं रहे अपनी बारी में।
अरे ये बोलने नहीं देते, ये चिल्लाते रहे। ये देखिए संदीप पात्रा जी को सहनशीलता नहीं है और सहनशीलता रहनी चाहिए।
कैसे बोलने देंगे आप?
आ, वो बड़े हैं, वो बड़ी पार्टी को आ, देते हैं तो नेशनल पार्टी से नेशनल इमेज दे।
क्या चिंता
लड़कियों को गाली देते हैं, अर्शी खान से भिड़ गए, जिससे भी भिड़ जाते और बेशरम हो, देशद्रोही हो,
नहीं, भिड़ गए। पीओके का फुल फॉर्म पूछना गाली होता है अंजना जी? नहीं
सियानापन की
रावण हो।
आप बताइए, हमने बेशरम, किसने बेशरम कहा किसी को?
बदतमीजी करते हैं। संबित पात्रा जो है वो बहुत सियाने सियाने हैं, बहुत सियाने इंसान है।
किसने बेशरम कहा किसी को? हमने कहा पीओके का फुल फॉर्म क्या है, तो आप कह रहे हैं पीओके का फुल फॉर्म पूछना गाली होता है।
नहीं बताना है सर, आप हरामखोर का फुल फॉर्म बताइए, आप पहले बताइए, आप हरामखोर का फुल फॉर्म बताइए, आप हरामखोर का फुल फॉर्म बताइए।
अब मैडम को कि पीओके का फुल फॉर्म पता नहीं, मैं क्या करूं बताइए? पीओके का फुल फॉर्म पता नहीं, ये कोविड पे debate करना चाहती थी, आई है कंगना पे बोलने के लिए और बोल रही है हरामखोर का मतलब आलसी होता है।
नहीं बता रहे सर, नहीं पता, पता है मुझे, मुझे पता है, लेकिन आपको नहीं बता रहे रुके, मैं नहीं बताऊंगी आपको।
अब बताइए इसमें गाली मैं दे रहा हूं?
नहीं नहीं नहीं, गाली तो आप ही दे रहे हैं सर,
हरामखोर का मतलब आलसी है, मतलब आप बताइए एक महिला को हरामखोर और कुत्ता बोला जा रहा है और आप यहां पर एक महिला होकर उसे जस्टिफाई कर रही हैं और कह रही है कि हरामखोर
कंगना के वकील है,
बिल्कुल
का मतलब तो
ये
जस्टिफाई कर।
आलसी होता है। आप राहुल गांधी के फैन हैं, राहुल गांधी एक नंबर का आलसी है, तो आप राहुल गांधी को वही शब्द
बीजेपी के ब्रांड एम्बेसडर है।
राहुल गांधी की बहन, ओह
कहेंगी? मैं आपसे पूछता हूं, राहुल
देखो राहुल
गॉड, what
Gandhi आलसी है
Gandhi है नहीं
disrespect
तो राहुल गांधी
और राहुल गांधी को गाली दे
dude, mister
को आप वो कहेंगी, एच के कहेंगी राहुल गांधी को?
रहे, राहुल गांधी को गाली दे रहे,
mister Sambit
नहीं नहीं नहीं, मैं खान मैडम से
Rahul गांधी
Patra, you
जानना चाहती हूं।
यहाँ है नहीं,
disrespect
खान
आप संबित
dude.
Madam ने
राहुल
जी, संबित जी राहुल
कहा कि
गांधी को गाली दे रहे,
गांधी को खींच कर लाने की क्या जरूरत है इस
हरामखोर मतलब आलसी।
राहुल गांधी को गाली दे रहे।
बहस में?
ये आदमी
इस बहस में राहुल गांधी को
अब दस बार तो यही खींच के
सबको गाली देता है,
खींच कर क्यों ले आ रहे हैं?
लाई थी राहुल गांधी को।
इसको बुलाते क्यों?
इसको आप पॉलिटिकल बनाते हैं ना।
ये सबको गाली देता है, इसको बुलाते क्यों है?
अरे दस बार खान मैडम ने राहुल गांधी राहुल गांधी कहा था।
अरे बुलाते तो हम आपको भी है तिवारी
अरे इसको बुलाया
इन्होंने कहा कि
जी।
क्यों है?
हरामखोर मतलब आलसी, इसलिए sanjay raut ने कुछ खराबी नहीं की है।
ये आदमी ने सबका अपमान कर रहे।
नहीं, इन्होंने कहा ना कि हरामखोर मतलब आलसी, इसलिए sanjay raut ने आलसी कहा था।
चुपचाप बैठ के सब बोल सकते, लेकिन इनके सामने कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता।
तो ये तो राहुल गांधी की बड़ी फैन है, एक बार वही शब्द राहुल जी के लिए कह दे, क्योंकि राहुल जी भी आलसी है, देखते हैं जरा कैसे कहती हैं। ये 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 डुप्लीकेसी और ये हिपोक्रेसी नहीं चलेगा। आप यहां बैठ के हरामखोर और कुत्ते शब्द को जस्टिफाई करेंगे कि कुत्ते का मतलब पेंगुइन है और हरामखोर का मतलब आलसी है, और हम लोग इतने मूर्ख हैं, हम कुछ समझ नहीं पा रहे हैं।
देखिए राहुल गांधी को भी आरामखोर कह रहे, ये ये इन्होंने मुझे भी आरामखोर कहा, राहुल गांधी को भी आरामखोर कहा, ये सारी दुनिया को आरामखोर कहेंगे, ये सारी दुनिया को आरामखोर कहेंगे, ये सारी दुनिया करे को आरामखोर कहेंगे।
आपको नॉटी कहा था, नहीं नहीं, आपको मैंने पांच बार नॉटी कहा था, सिर्फ पांच बार नॉटी कहा था। आपने अपने आप हरामखोर कैसे मान लिया?
इन्होंने सारी दुनिया को हरामखोर कहा, ये माफी मांगे।
अंजना जी, मैंने इनको नोटी कहा था, मैंने परसों भी कहा था, कल भी इनको नोटी कहा था, ये है ही नोटी।
ये ये आज तक ये आज तक पर तमाशा करते हैं, इनको मत बुलाया कीजिए।
और उसके बाद ये बताइए, नोटी कहा तो इतने नाराज हो जा रहे हैं, और आपने कंगना को हरामखोर कह दिया और बोलते नाराज मत हो।
ये अभद्र भाषा का उपयोग करते हैं, ये अभद्र भाषा का उपयोग करते हैं। ये अब मेरा अपमान किया
नहीं अंजना जी आप बताइए, मैंने
तिवारी जी,
इन्होंने।
इनको नोटी कहा और ये इतने नाराज होकर यहाँ खून उगल रहे हैं, और
तिवारी जी,
अरे मेरे को, मैं तुम्हारे पिताजी के उम्र का हूँ, मैं तुम्हारे पिताजी का उम्र हूँ और तुम मुझे हरामखोर कहते हो, मुझे अर्शी खान को हरामखोर कहते हो, बेशरम कहते हो।
इन्होंने हरामखोर कह दिया और बोल रहे बहुत बढ़िया, वो तो कुछ मतलब नहीं है। तो तो मैंने तो कहा अरे आप पिताजी के उम्र के हैं, तो मैंने कहा नोटी पिताजी, तो क्या हो गया?
नहीं नहीं तिवारी जी, मैं यहाँ पर बैठी हूँ, कोई भी इस तरह का अपशब्द आपके लिए नहीं
तो नॉट नहीं, नहीं, आप आपको नोटी कहा तो आप
मैं मेरे
बोलेगा।
इतने नाराज हैं।
पिताजी के हूँ, मैं तुम्हारे पिताजी का उम्र का हूँ और तुम मुझे हरामखोर बोलते हो, तुम मुझे तुम मुझे हरामखोर बोलते हो।
लेकिन आप भी समझाइए ना, ये जो भांति भांति के मीनिंग निकाले जा रहे हैं। तिवारी जी
नहीं, आपको नोटी कहने पे आप पिताजी बन गए और और कंगना को आपने हरामखोर बोल दिया तो आप बुरा नहीं मान रहे।
नहीं नहीं, किसने कहा? इस पैनल पे बैठकर कोई आपके लिए ऐसा नहीं बोल सकता तिवारी जी मेरे होते हुए। लेकिन ये बताइए ना तिवारी जी कि उस शब्द के कितने मीनिंग निकाले। आपके sanjay raut कहते हैं नोटी मतलब है, अब देखिए आप हंसते रहे। आप बताइए ना, कोई नोटी उसका मीनिंग बता दे, कोई बता दे आलसी।
देखो नॉटी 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 बोला होगा, देखो नॉटी बोला होगा, गलत बोला होगा, हलाल बोला होगा, गलत बोला होगा, पर ये ये जबड़ा तोड़ देंगे, हरामखोर बोला है।
अरे सुनो, फिर सवाल नहीं सुन रहे तिवारी जी।
अरे हम नहीं ओन करते, हमारे सी एम नहीं ओन करते, हमने नहीं किया है।
किसने गमला तोड़ा? आपने छज्जा तोड़ा, गमला किसने तोड़ा?
अरे सरकार बोल के हमारा वर्जन नहीं है।
मैं नुपुर मेहता, इसके बाद आऊंगी शुभ्रांशु, इरफा में इफ्रा में आ रही हूँ।
गमला कहां से आया? ये बीच में गमला कहां से आ गया?
अंजना जी,
जी अंगना अंगना जी, मुझे हंसी आ रही है कि
नुपुर मेहता
मैं संदीप पात्रा जी से इतनी सहमत
यहाँ पे एक संबित पात्रा जी।
एक सेकंड रुक जाइए, नुपुर मेहता बोल रहे हैं, इफ्रा इफ्रा आ रही हूँ, इफ्रा एक सेकंड रुक जाइए, इफ्रा आ रही हूँ, इफ्रा आ रही हूँ, एक सेकंड।
हूं, मैं बिल्कुल उन उनकी बात से पूरी तरह से सहमत हूं।
नुपुर मेहता बोलिए जल्दी।
ये क्या हो रहा है अंजना जी?
तिवारी जी आपको बोल रही हूँ, हाँ बोलिए।
मैं संदीप पात्रा जी की बात से बिल्कुल सहमत हूं। उन्होंने किसी को गाली नहीं निकाली। आशी खान से सिर्फ दो सवाल पूछे थे जिनका जवाब उनको पता नहीं था, तो आशी को बुरा लग गया। अब वो अगर अपना होमवर्क करके नहीं आती है debate पे नेशनल news चैनल पे, तो उन्होंने सबकी बेइज्जती करा दी, सारी एक्ट्रेसेस की बेइज्जती करा दी उन्होंने।
ये क्या परीक्षा है?
आज इतने बड़े नेता हैं, इतने सीनियर हैं, डॉक्टर हैं, उनसे वो तू तू मैं मैं कर रही है, कितनी गलत बात है, वो भी नेशनल news पे।
वाह,
और सही बात कर रहे हैं संदीप पात्रा जी, महाराष्ट्र सरकार की पूरी गलती है।
लेकिन कंगना ने भी तो तू तड़ाक uddhav thackeray के लिए कर दिया था नुपुर मेहता, क्या वो गलत नहीं था? नुपुर मेहता, कंगना ने भी uddhav thackeray तू सुन, आज मेरा घर टूटा है कल तेरा घमंड टूटेगा।
तो uddhav thackeray ने भी उनके खिलाफ बात करी है ना, पहले तो सबसे पहले तो कंगना ने, हाँ तो घमंड तो टूटना ही चाहिए, अगर किसी में अकड़ है वो तो टूटनी चाहिए। अकड़ से याद आया, झुकते हैं जो जिनमें जान होती है, अकड़ तो मुर्दों की खास पहचान होती है। अगर इतना घमंड है तो वो तो टूटना चाहिए।
अरे क्या बोला है, देखिए क्या क्या बोल रहे हैं, ये अपमान कर रहे हैं,
आप किसी का घर तोड़ दो, किसी का ऑफिस तोड़ दो, इतनी मेहनत से बनाया होता है। हाँ क्या बोल रहे हैं?
तिवारी जी,
सही बोल रहे हैं, किसी का नाम नहीं ले रहे हैं,
ये अपमान कर रहे हैं, अपमान कर रहे हैं।
तिवारी जी क्या बोले?
मेरी पत्नी भी नाराज हो रही।
सही बोल रहे हैं। क्या गलत बोला है? क्या कोई गाली निकाल दिया? आप बताइए तिवारी जी, आप तो हर बात को पकड़ लेते हैं।
अरे हमको हमको अंजना जी मुर्दा बोल रहे, हमको मुर्दा बोला, माफी मांगो, हमको मुर्दा बोल दिया, हमको मुर्दा बोल दिया,
मतलब हम नेशनल news पे आए हैं तो debate पे कुछ मुंह ही ना खोले, बोले ही नहीं। आपको
माफी मांगो,
कैसा
मुर्दा नहीं
ये
चलता है ये?
बोला, आ,
क्या माफी मांगो माफी मांगो करते रहते
अरे आपने
आपका नाम लेके मुर्दा
हैं।
मुर्दा बोला, आपने मुर्दा बोल दिया।
नहीं बोला। आप गलत बात कर रहे हैं तिवारी जी, आप गलत पकड़ रहे हैं।
अरे ये हमारे को सब लोग अपमान करते हैं, मुर्दे होते हैं, उनको घमंड होता है।
आपको मुर्दा नहीं बोला,
अरे क्या बोल रहे
ये तिवारी जी को
अरे
ये ये कहाँ से पकड़ के
अंजना जी, ये तिवारी जी को कहाँ से
तिवारी जी, आप तो बहुत
लेके आते हो तुम?
लाते हैं आप रोज शाम को?
कमाल के, आपको मुर्दा नहीं बोला, मैंने
इनको कहाँ से पकड़ के लेके आते हो?
ये रोज शाम को कहाँ से आते हैं?
एक कहावत सुनाई है, अक्कड़ अक्कड़ की बात,
ये अपने आप को बताओ, कमाल की बात है।
अरे भाई,
शेरो शायरी करे तो बोलते
अक्कड़ की बात बताई है,
अरे आप
मेरे को मुर्दा बोल दिया, कल बोल रहे थे राजेश खन्ना बोल दिया मेरे को।
ठीक है? आपको मुर्दा नहीं बोला और आपको कोई गाली नहीं दी और आपको किसी ने गाली नहीं दी है।
अरे आप आप संबित पात्रा पढ़ाई करके आया करो, आप पढ़ाई करके नहीं आते।
आप कभी बोल रहे हैं कि संदीप जी ने आपको हरामखोर बोल दिया, कभी आप बोल रहे हैं कि मैंने आपको गाली दे दी।
पढ़ाई करके पीओके का फुल फॉर्म आपको पता नहीं, पढ़ाई मैं करूं?
आप क्या बात कर रहे हैं तिवारी जी?
अरे पीए को यानी,
आपकी बहन को पीओके का फुल फॉर्म मालूम नहीं हो, पढ़ाई मैं करूं? मैं क्यों पढ़ाई करूं? आप पढ़ाई करो।
अरे मेरे बहन का अपमान किया आपने, माफी मांगो।
पीओके का फुल फॉर्म आपकी बहन को पता नहीं था, अभी चली गई है पढ़ने के लिए।
मेरे बहन का अपमान किया, माफी मांगो। अर्शी खान अर्शी खान का अपमान किया, माफी मांगो।
अच्छा, पीओके का फुल फॉर्म पूछना अपमान होता है?
किसका किसका अपमान कर दिया तिवारी
आओ आओ, तुम
मतलब पीओके का
जी?
तुम मास्टर बनोगे, तुम यहाँ मास्टर बनोगे, तुम तुम कंगना का वकील बनके मास्टर बनोगे।
फुल फॉर्म पूछ के अपमान हो गया? नहीं नहीं, पीओके का फुल फॉर्म पूछना अपमान हो गया? इतना बड़ा अपमान कर दिया मैंने, बाप रे, पीओके का फुल फॉर्म पूछ दिया।
तुम क्या मास्टर हो? तुम क्या अर्शी खान के मास्टर हो?
ये अ, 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 ये अंजना अंज, अंजना जी, ये तिवारी जी को क्यों लेके आते हैं अंजना जी?
अर्शी खान एक सम्मानित नेता है।
क्या
इतने
पर आरशी खान से
सम्मानित
गंभीर विषय को ये क्या
सवाल
आओ आओ,
नेता नहीं है सर
करके
पूछना कोई
वो,
आपकी
गलत तो
रखते हैं बताइए?
परमिशन से आना चाहिए।
नहीं है।
एक्टर है, एक्टर।
मैं तो मैं मुझे बुलाया गया है, आप मुझे अपमान मत कीजिए, मुझे बुलाया गया है।
तिवारी जी बिल्कुल नहीं, कोई नहीं अपमान करेगा सर आपका।
तो ऐसे नाक भूं सिकोड़ करके ऐसे क्यों हो रहे हो
ये अपमान करते हैं, इनको
जब चर्चा
नहीं नहीं
क्यों पकड़ के लाया?
होती है, debate होती है, तो सवाल जवाब के तो बेसिस पे होती है ना तिवारी जी।
मेरे को क्या तुम पकड़ के लाते हो?
ठीक है। अर्श, अर्श, अर्शी खान एक्टर है सर, नेता
अरे ये मुझे बोलते पकड़ के लाते हैं।
अंजना जी?
नहीं है।
मैं मैं दस सेकंड लूं जरा?
अर्शी खान तिवारी जी आपको गलती से नेता कह रहे हैं
अरे तुम पकड़
अंजना जी दस,
एक्टर की जगह।
के लाते हो, यानी मैं क्या मैं क्या चोर हूं जो मुझे पकड़ के लाते हैं?
बहुत शर्म की।
अंजना जी जरा मैं दस सेकंड
मैं क्या चोर हूँ?
देखिए आपने शिवसेना का साथ क्या दिया,
लूं इसमें?
मैं ये मत
मैं क्या चोर हूँ?
लगता है आपको
तुम
अंजना जी,
सोचिएगा कि
कहा, अरे
ऑफर दे रहे हैं वो।
अरे
मैं छोड़कर चली गई, मेरा
तुम तुम्हारा
किसको पकड़ के लेके आते हैं
फोन कट हो गया था
तुम्हारा मर्जी का है,
तिवारी जी?
यहाँ पे।
तुम्हारा खरीदा हुआ चैनल है, मेरा अपमान करते हो, मुझे बुला के मुझे प्रताड़ित करते हो।
खरीदा हुआ चैनल
या इनको कहाँ से पकड़ के लेके आ गए, इनको कहाँ से पकड़ के लेके आ गए, इनको मत लाना चाहिए।
प्रताड़ित, इसको इनको प्रताड़ित कौन कर रहा है? ये क्यों, ये ये क्यों?
अरे तुम तुम बकवास करते हो, तुम तुम्हारे को
ओहो अंजना जी छोड़ दो ना इनको।
तिवारी जी,
घमंड है, तुम मोदी जी के आदमी हो करके तुम बकते रहते हो,
अंजना जी ये इनकी तबीयत खराब हो गई है। मैं
बहुत आराम से बैठे हुए हैं वो, बहुत आराम से,
तुम हरदम बकते हो।
अंजना जी किसको कितनी गंदी गालियां
शांत।
तुम दे रहा हूं,
चल रही है अंजना जी, हम क्यों सुने बैठ के ये सब बातें? अंजना जी, अंजना जी
तिवारी जी,
ओह my God, बहुत शरीफ इंसान
क्यों ये सब, ये हम क्यों सुन रहे हैं इनको?
तिवारी जी बहस को पर्सनल मत कीजिए सर,
है संबित पात्रा। आपकी बात
क्यों ऐसे ऐसे
ये बकवास
गुस्सा ठीक नहीं है, आप
लोगों के साथ हम debate
करते हैं ना।
मुस्कुराते हुए ठीक लगते हैं, मुस्कुराते हुए ठीक
कर क्यों रहे हैं?
अरे मत आया करो,
लगते हैं, कोई आपका अपमान नहीं करेगा
इनके
सुबह
सर।
सेहत के लिए भी ठीक नहीं
सुबह
कैसी बात कर दी आपने,
है।
सुबह से debate करने लग जाते हो, मत आया करो।
कै, कैसी बात कर दी ये बताइए, ये बताइए, एक सेकंड एक सेकंड।
अंजना जी, अंजना जी मैं बिल्कुल इनसे लड़ना नहीं चाहता, मुझे दस सेकंड दिया जाए।
उन्होंने पीओके का फुल फॉर्म पूछा था। आ रही हूँ संबित जी, एक सेकंड, आ रहे आ रहे इफ्रा भी बोलना चाह रही है, इफ्रा आ रही हूँ आपका। उन्होंने पीओके का फुल फॉर्म पूछा था ना सर, ताकि पता चले कि पीओके के बारे में कितनी जानकारी है।
अंजना जी मैं जरा
इसमें ऐसा कोई अपमान नहीं था, और आप अर्शी खान का अपमान अपना
इसमें
हाँ, तो मैंने भी
अपमान क्यों
इतना नाराज हो गए,
हरामखोर का
समझ रहे हैं?
पीओके का फुल फॉर्म क्या होता है बताइए?
हरामखोर का फुल फॉर्म पूछा, इसमें तो इतना अपमान वाली
आप लोग हरामखोर कह दे तो ठीक
बट
बात नहीं है।
है, हम पीओके का
अंजना जी
हरामखोर के इतनी मीनिंग
फुल फॉर्म
मुझको बता दो फुल
नहीं हो सकते ना,
पूछने में गलत है।
अगर आप मुझसे सवाल करेंगे तो मैं भी उनसे सवाल करूंगी।
एक एक मीनिंग तो कंसेंसस से निकालना पड़ेगा ना। एक सेकंड अर्शी खान, एक मीनिंग तो निकालना पड़ेगा ना कि एक दिन कोई बोले उसका मीनिंग नॉटी था, आप उसकी मीनिंग बता दे आलसी, फिर तीसरे दिन कोई और कर दे, एक कंसेंसस बना लीजिए ना।
मैडम मैं बताती हूँ आपको, अंजना जी, अंजना जी, अंजना जी आप मेरी बात सुनिए ना।
और फिर तिवारी जी हंसने लगे। देखिए तिवारी जी, तिवारी जी आप ही कंसेंसस कर दीजिए, मीनिंग बता दीजिए।
इसका मतलब ये होता है जिस थाली में खाया उसके अंदर छेद
अरे ये बकवास है, ये ये बकवास है, इसमें नहीं बोलना चाहिए,
अंजना जी पहले तो प्लीज तिवारी जी की मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर करिए, उनको एक मिसकंसेप्शन है।
ठीक है
इसमें नहीं बोलना चाहिए।
ठीक है, एक बार इफ्रा बोले फिर संबित जी आप जवाब दीजिएगा।
मैं माफी मांग लेता हूँ अंजना,
जी अंजना जी, मुझे शर्म
इफ्रा इफ्रा
अंजना मैं माफी मांग लेता हूँ, आप बंद कर दो ये ये
आती
नहीं नहीं नहीं
debate कल से मत करना,
ठीक है, ये वा, ये वाला ये, इस
ये debate कल से मत करना।
आप मत आना ना, आपको नहीं, आपको घर से घसीट के लाते हैं क्या?
इस इस गाली पर नहीं बंद कर देंगे बहस। आप भी अपशब्द बोलना बंद करवा दीजिए।
अरे अरे ये ये
नहीं, इनको घर से नहीं, इनको घर
शिवसेना का विधायक,
ये संबित पात्रा,
से घसीट के लाते हैं क्या ये debate बंद कर देना?
शिवसेना के विधायक प्रताप सरनाइक ने क्यों
आप नहीं,
अरे मैं घर से ही
ऐसा ट्वीट किया?
आपको घर से घसीट के लाते हैं क्या
करता हूँ,
किशोर
debate
मैं घर से ही करता
तिवारी को
करने के लिए?
हूँ।
दिखाइए मेरे साथ एक सेकंड।
अरे तुम
किशोर तिवारी जी,
तो अभी बंद कर दो ना, अपना अपना
तो सैलरी पे करते हो, मैं
किशोर तिवारी
स्काइप कंपनी बंद कर दो
मेरे पैसे पे
जी,
आप।
करता हूँ।
प्रताप सरनाइक ने आज क्यों ट्वीट किया? आप शिवसेना के समर्थक हैं तो उनके खिलाफ भी बोलिए और उनको बोलिए कि बंद करें ऐसे अपशब्दों का इस्तेमाल। पढ़ के नहीं सुना सकती मैं उन्होंने क्या कहा है।
जो भी बोलेगा, देखिए देखिए देखिए, जो भी बोलेगा तो भी तो भी बोलेगा।
किस जानवर की पूंछ नली में डालकर रखने के बावजूद टेढ़ी की टेढ़ी रहती है, क्यों ऐसा बोला? विधायक है वो,
अरे मैं उद्धव जी किसी पे नियंत्रण नहीं है, जो जो मुंह पे आता है बोल देते, सब लोग बक रहे, सब लोग बक रहे।
पूरी दुनिया को ज्ञान दे रहे हैं आप। ट्वीट किया उन्होंने, वो विधायक हैं।
असभ्यता असभ्यता कंगना जी की ज्यादा है। कंगना जी कंगना जी को आज जाना था, वो उनका
ज्यादा और कम आप तराजू लेकर बैठे हैं। कोई कैसा एक विधायक चुना हुआ कहेगा कि पूंछ को नली में डाल दो तब भी टेढ़ी रहेगी, क्या है आप आप बताइए ना। सारी दुनिया को ज्ञान दे रहे हैं, शिवसेना के विधायकों को ज्ञान दीजिए ना, बोलिए एक लाइन कि ऐसा लिखना गलत है।
अरे कल कल दे दूंगा, कल, कल आज रात को दे दूंगा, दे दूंगा।
फिर कल की भी debate पक्की कर लीजिए आप आज ही। अभी कह रहे थे कल debate मत करना, अब कल की भी debate पक्की कर रहे हैं। इफ्रा इफ्रा,
की बात है, बहुत शर्म की बात है कि यहाँ पे एक पैनलिस्ट झांसी की रानी को एक उस महिला से कंपेयर कर रहे हैं जो एक इलीगल ऑफिस में अपना काम किया करती थी।
अरे शुभ्रांशु
वाह भाई, लेकिन मुझे अचंभा नहीं होता क्योंकि इन्होंने हमारी फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट नहीं किया ना, इन्होंने हमारी फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट नहीं किया, इन्होंने हमारी फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट नहीं किया, तो उसका ये मतलब नहीं कि आप कभी जनरल नॉलेज की बुक नहीं पढ़ेंगे।
मैंने झांसी की रानी को दुर्गा मां से कंपेयर किया है और दुर्गा मां को आप इलीगल बता रही हैं? नहीं नहीं, मैंने झांसी की रानी को दुर्गाणी कहा, मैंने झांसी को झांसी की रानी को दुर्गा मां से कंपेयर किया और आपकी इतनी हिम्मत की आप दुर्गा मां को इलीगल कहें? नहीं नहीं, ये दुर्गा मां को इलीगल नहीं कह सकती है। आप दुर्गा मां को इलीगल नहीं कह सकती हैं।
वो अपने इलीगल ऑफिस, आपने सर, आप लोग आप लोग उनके ऑफिस को माफ कीजिएगा, उनके ऑफिस को प्लीज, आप एक इलीगल ऑफिस को राम मंदिर से कंपेयर कर रहे हैं, एक इलीगल ऑफिस को, उस महिला को जो झांसी की रानी को ये इलीगल ऑफिस से कंपेयर कर रहे हैं।
आप दुर्गा मां की पूजा नहीं करती है, विश्वास नहीं करती हैं, मगर मूर्ति पूजा के खिलाफ इस प्रकार टीवी में कहना यह उचित नहीं है। आपने दुर्गा मां को अभी इलीगल कहा, मैंने कहा खूब लड़ी दुर्गाणी वो तो झांसी वाली रानी थी। मैंने झांसी की रानी को दुर्गा मां के तरह शक्तिशाली कहा था और आपने कहा कि मैंने झांसी की रानी को दुर्गा मां कह के गलत की, मैंने दुर्गाणी कहा इसलिए दुर्गाणी इलीगल है।
शर्म आनी चाहिए आपको संबित पात्रा जी, शर्म आनी चाहिए आपको, आपकी सरकार को शर्म आनी चाहिए।
ये इस प्रकार की भाषा ये उचित नहीं है। दुर्गा मां के खिलाफ कहना ये उचित नहीं है, मैं इसकी निंदा करता हूं।
ना रोजगार रहा हमारे देश में, ना जी डी पी था, ना
ये हिंदू धर्म के खिलाफ है। दुर्गा मां के लिए इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करना,
एक एक करके।
इकोनॉमी रहा, ना कहीं स्वास्थ्य रहा, ना बच्चों के लिए खाना रहा, ना हमारी आने वाली
चाहे वो खान मैडम हो चाहे इफ्रा जान हो, मैं बिल्कुल इसकी आपत्ति करता हूं, मैं घोर
अरे बाबा माफी
पीढ़ी के लिए
निंदा करता हूं।
मांगो,
स्वास्थ्य रहा।
दुर्गा मां के लिए ऐसे
आपको शर्म आनी
माफी मांगो,
शब्दों का प्रयोग करना यह उचित नहीं है,
चाहिए। एक उस महिला को
माफी मांगो,
बिल्कुल उचित नहीं है।
कंपेयर करेंगे आप जो इलीगल ऑफिस में काम
माफी
आपने दुर्गा
करती है, शर्म
मांगो,
मां को गाली दी है यहां पर इफ्रा जान जी ने।
आनी चाहिए। इलीगल ऑफिस में काम किया करती थी kangana ranaut,
इफ्रा जान जी ने दुर्गा मां के लिए खराब शब्दों का प्रयोग
माफी मांगो, माफी
इलीगल ऑफिस में काम किया करती थी kangana ranaut, illegal office में काम किया करती थी kangana
किया है, खराब शब्दों का प्रयोग किया है, खराब शब्दों का प्रयोग किया है दुर, मां दुर्गा के लिए, देवी दुर्गा
माफी मांगो,
ranaut.
के लिए, जिसके लिए मैं
शर्म नहीं आती
माफी मांगो,
उनसे माफी मांगना,
आपको?
आप माफी मांगो ना,
मा, वो उनको माफी मांगना
कैसे कंपेयर है?
आप
आप माफी
होगा इफ्रा जान को।
माफी मांगो,
ये बहुत गलत बात है अंजना
मांगिए देश से,
संबित पात्रा माफी
जी,
माफी मांगिए देश
मांगो,
बहुत गलत बात है ये।
से, माफी मांगो देश से, संबित
संबित पात्रा तुम माफी मांगो।
और
तुम महिला का अपमान कर रहे हो, तुम
पात्रा माफी मांगो देश से,
अरे किशोर तिवारी, आप किशोर
माफी मांगो।
हमारे पूरे देश से माफी
तिवारी हैं, आप
ठीक है, आप
मांगो,
शिवसेना के हैं, यहाँ दुर्गा मां के लिए खराब शब्द
जवाब सुनिए।
माफी मांगो हमारे देश से।
कहे जा रहे हैं और
अरे
उन
आप आप यहाँ पे चुप हैं।
भाई, मैं तुम्हारी
हजारों लाखों
आप शिवसेना
तरफ से बोल रहा हूँ,
झांसी की रानी के
के हैं, आप
मैं तुम्हारी तरफ
वंशज हैं।
भगवा झंडा उठाने वाले हैं,
से बोल रहा हूँ।
आपने एक सवाल पूछा,
अरे तुम्हारी
आप आप तो गद्दार
हजारों
इफरा जवाब दीजिए।
हैं।
लाखों भक्तों से माफी मांगो,
बताइए।
आप तिवारी जी खुश हुए?
शर्म नहीं आती?
तुम्हारी तरफ से बोल रहा हूँ,
आप
इलीगल
माफी मांगो,
आप तिवारी जी खुश हुए?
ऑफिस में वो काम किया
नहीं, मैं
माफी मांगो।
करती थी,
अच्छा ठीक है, आप तिवारी जी जवाब सुनिए ना, एक साथ मत बोलिए।
अंजना जी मुझे आपत्ति है, अंजना जी मुझे आपत्ति है,
इफरा आपने एक सवाल पूछा है,
उसको पता नहीं किस रानी
आपत्ति है
ठीक
अंजना जी मुझे
तो आ
है, वैलिड
आपत्ति है और मुझे
जाइए,
क्वेश्चन है
अपनी आपत्ति दर्ज करने दिया जाए।
आपत्ति है तो घर जाइए, आपत्ति है तो घर जाइए।
इफरा, वैलिड क्वेश्चन है, जवाब तो सुनिए, एक साथ मत चीखिए ना। एक वैलिड क्वेश्चन है, लेकिन सवाल का जवाब भी तो सुनना होता है ना, सिर्फ चिल्लाने से नहीं होगा। जवाब दीजिए संबित जी। वो कह रहे हैं कि आपने कैसे दुर्गा से और रानी
अंजना जी, अंजना जी
एक उस महिला को जो इलीगल ऑफिस में काम किया, उस महिला
लक्ष्मी लक्ष्मीबाई से तुलना कर दी। हो गया,
नहीं, मैंने कंपेयर
को जो
हो गया, हो गया
नहीं किया, मैं
इलीगल ऑफिस में काम
मिस
मैंने मैंने कंपेयर ही
किया
इफरा जान,
नहीं किया।
करती थी, उनको कैसे कंपेयर किया गया?
मैंने मैंने एक सेकंड, मेरे मेरे को सुना जाए
हो गया मिस इफरा जान।
वो महिला इलीगल ऑफिस में काम
अंजना जी प्लीज। अंजना जी, मैं,
अब आपकी सुई
किया करती थी
मैंने
अटक
संबित पात्रा जी,
उस कविता
रही है, आप एक ही बात
आपको शर्म नहीं
को एमेंड किया,
रिपीट कर रही हैं
आती?
मैंने
इफरा जान, अब आपकी सुई अटक रही है।
आप पूरे देश से माफी मांगिए
अरे मर्जी में
हाँ हो
संबित पात्रा जी,
आएगा वो करोगे।
गया, जवाब दीजिए संबित पात्रा, जवाब दीजिए।
नहीं, अंजना जी प्लीज जरा इनकी आवाज को शांत किया जाए।
पूरे देश से माफी मांगिए आप, माफी मांगो संबित
अंजना जी मैं एक बात कहना
और
पात्रा, माफी मांगो पूरे
चाहूंगा,
तुम्हारे तुम्हारे पास
देश से।
मैंने किसी को कंपेयर नहीं किया।
वॉल्यूम कंट्रोल भी है।
मैंने कहा कि वो जो कविता है खूब लड़ी मर्दानी,
हाँ
आप उनके इलीगल ऑफिस को, वो कहती है कि मेरा इलीगल ऑफिस राम मंदिर है, क्या बोल रही है वो?
वहां से मर्दानी शब्द के बदले में दुर्गाणी होना चाहिए, क्योंकि मर्दों से ज्यादा शक्तिशाली महिला होती है। और यहां पर दुर्गा मां को इल्ली, इलीगल महिला कहना, दुर्गा मां को यह कहना कि हम मूर्ति पूजा में विश्वास नहीं करते हैं इसलिए दुर्गा मां का यहां पर जिक्र नहीं होना चाहिए,
कभी अपने इलीगल ऑफिस को कश्मीरी पंडितों के घरों से कंपेयर करती हैं, कभी अपने इलीगल ऑफिस को राम मंदिर से कंपेयर करती हैं। भाई एक Hindu
Patra,
मुझे लगता है कहीं ना
होने के
she talking about
कहीं
नाते अगर कोई भी हमारे
illegal office.
इफरा जान को माफी मांगनी चाहिए, उन्होंने मां दुर्गा का अपमान किया है।
देश में हिंदू हो, उनकी भावनाओं को चोट पहुंचेगी।
मैंने झांसी की
Oh
आपने
रानी को दुर्गा मां के
God,
अपमान किया है, माफी
समान शक्तिशाली
कितना वर्ड्स को
मांगो संबित
बताया था।
ट्विस्ट कर रहा है
पात्रा।
मैंने कहा खूब लड़ी
बंदा।
एक इलीगल महिला को दुर्गा माँ से कंपेयर करते हैं, एक इलीगल
दुर्गाणी, वो तो झांसी वाली रानी थी। और यहां पर इफरा जहान ने दुर्गा मां के लिए खराब
तिवारी जी,
महिला को, एक इलीगल ऑफिस में रहने वाली महिला को
शब्दों का प्रयोग किया। इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग मां दुर्गा के लिए नहीं
अरे देखो,
ये लोग
होने चाहिए। मां
हिंदू
कंपेयर करते हैं राम
दुर्गा को चाहे
टूटी मुस्कान से
मुसलमान लेके आ गए,
खान मैडम हो चाहे इफरा
जो आप मजे ले रहे हैं
हिंदू
जान हो,
ना, अर्शी खान भी कुछ बोल रही है।
मुसलमान लेके आ गए।
यहां दुर्गा मां के लिए ऐसे शब्द कहना उचित नहीं है।
ठीक है ठीक है संबित जी, संबित जी आपने जवाब दे दिया।
मुसलमान।
मैंने किसी के बारे में कुछ नहीं बोला दुर्गा जी के बारे में, समझा?
एक बार अर्शी बोल ले, फिर मैं आ रही हूँ आपके पास। नुपुर जल्दी से। अर्शी खान आप लगातार बोल रही थी, ऑडियो नहीं आ रहा था, आप बोलिए। एक साथ सब बोलेंगे तो आवाज नहीं जाती है।
मैं ये कहना चाहती हूँ संबित पात्रा, आप समझ नहीं रहे, इफ्रा ने इलीगल ऑफिस की बात की है, दुर्गा माँ की बात नहीं की है।
शुभ्रांश जी मुझे दिख रहा है, मैं आ रही हूँ आप। हाँ
और ये जो वर्ड्स को ट्विस्ट करते हो ना, ये अपने पास रखे हो। कितने शरीफ ज्यादा हो, आपका दिखता है टेलीविजन पे कि आप कितने शरीफ इंसान हैं।
था और खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी, वो कविता भी नहीं जानती है, वो उस कविता को बोल रही है इलीगल दुकान और मकान की बात की।
Don't twist words ना, don't twist words. और खान पान करके ना हिंदू मुस्लिम का पंगा मत करवाओ, समझे?
कमाल है ये। ये जो नए नए शिवसेना की नेत्री हैं जिनको तिवारी जी ने अभी नेता बनाया है, ये भी कमाल है, बताइए।
आप कमाल है सर, आप कमाल है, आपको शर्म आना चाहिए सर, आपको शर्म आना चाहिए।
और ये तिवारी जी क्या कर रहे हैं राधे मां की तरह ऐसे ऐसे हाथ, ये क्या कर रहे हैं तिवारी जी आप?
सर ये नाटक
राधे माँ कहाँ से आ
ये क्या
करने आए हो debate
गई?
कमाल कमाल
आप अभी अभी
में,
के लोग आज पैनल में
तुमको मैं मिल गया हूँ।
इनको कोई नाटक के शो में भेज दो,
आए हुए हैं।
अरे तो तुमको मिल गया हूँ।
आप नाटक कर लीजिए, संबित
राधे माँ का भी अपमान
बिल्कुल
पात्रा जी, आपके लिए बहुत
किया,
आप सब
अच्छा होगा।
राधे माँ का अपमान किया।
नाटकबाज हैं। हरामखोर मतलब आलसी, हरामखोर मतलब नौटी, मतलब बताइए।
अरे राधे माँ का भी अपमान किया आपने, राधे माँ का अपमान किया। माफी मांगो, माफी मांगो, राधे माँ का अपमान
चलिए ठीक है। शुभ्रांशु।
ये ये इनका नाम अपमान तिवारी होना चाहिए था, इनका नाम किशोर तिवारी किसने रखा?
किया, राधे माँ का अपमान किया, माफी मांगो।
तिवारी जी,
ये हर चीज में अपमानित हो जाते हैं, इनका नाम कल से मैं अपमान तिवारी रखूंगा।
अरे राधे माँ का भी अपमान किया।
ये ये अपमान तिवारी है, ये किशोर तिवारी नहीं है।
अपमान किया, अपमान किया, राधे माँ को कैसा ले आए?
ये परमानेंटली अपमानित रहते हैं। इनके लिए हरामखोर ठीक है, इनके लिए कुत्ता बिल्ली ठीक है, इनके लिए बिल्डिंग तोड़ देना ठीक है, मगर ये परमानेंटली अपमान रहते हैं।
अंज, अंजना जी,
कल से इनका नाम
अंज,
सर आपको द नाटक
अपमान तिवारी लिखना वहां पर। ये
शुभ्रांशु,
कंपनी
किशोर तिवारी गलत है,
अंजना जी।
ज्वाइन कर ली चाहिए क्योंकि
ये ऐसे भी किशोर नहीं है,
चिढ़ गए, चिढ़ गए, चिढ़ गए। तुम नॉटी हो, तुम नॉटी हो, नॉटी हो, तुम नॉटी हो, तुम चिढ़ गए, तुम नॉटी हो, तुमने तु, तुमने नॉटी हो, तुम्हारा तुम्हारा संयम चला गया है।
ये अपमान तिवारी है। मैं चिढ़ता नहीं। <laughs> कोई नहीं, कोई नहीं, आप करते रहो तिवारी जी, कर तिवारी तिवारी जी तिवारी जी आप तिवारी जी कुछ नहीं होता ऐसे करने से।
तुम नॉटी हो, तुम्हारा संयम चालू हो चालू हो गया।
आप थोड़ा अपने सेहत का ख्याल रखो तिवारी जी। और ऐसी ठीक है ठीक है ठीक है तिवारी जी, आप सब आप आप सब इस debate में क्यों आते हैं?
आप अगर कुत्ता कुत्ता बिल्ली कुत्ता बिल्ली हरामखोर, यहाँ से बाहर तो निकलो।
आप लोगों को इच्छा नहीं है debate में पार्टिसिपेट करने के लिए तो बताओ अंजना जी, नॉटी बोलने से ये लोग चिढ़ जाते हैं और ये हरामखोर दूसरों के लिए बोलते हैं। मैंने कल इनको नॉटी बोला था, तब से ये गुस्से खाए बैठे हैं कि मुझे क्यों नॉटी बोला, मुझे क्यों नॉटी बोला। आप सोचिए जरा, मैंने इनको नॉटी बोल दिया, ये गुस्सा हो गए।
मेरा अपमान किया, मैं तुम्हारे पिताजी तरीका हूँ और मेरा अपमान कर दिया और मुझे हरामखोर बोलते हो।
और ये हरामखोर और बोलते मेरा अपमान किया नॉटी बोल के। ये हरामखोर बोलते हैं तो ठीक है, हम इनको नॉटी बोल दें तो ये गुस्सा हो जाएंगे।
मैं तुम्हारे पिताजी तरीका हूँ और मुझे हरामखोर बोलते हैं, यह गलत है, यह गलत है।
आप सोचिए, डबल स्टैंडर्ड सोचिए इनका।
आ, तुम संबित पात्रा पढ़े लिखे हो, तुम अच्छे से रहो।
नहीं, आप मेरे पिताजी हैं, आपको आप मेरे पिताजी सरीके हैं, तो अब मैंने आपको नॉटी बोला तो आप नाराज हो गए।
अरे तुम अच्छे से रहो ना, तुम मुझे नॉटी बोलते हो, तुम मुझे नॉटी बोलते हो।
और आप कंगना जो आपकी बेटी समान है, आप उसको हरामखोर बोल देंगे वो ठीक है। नहीं, कंगना कंगना आपकी बेटी समान है, आप उसको हरामखोर बोलेंगे, कुत्ते का पूंछ बोलेंगे वो ठीक है।
मैं मैं उसकी माफी मांगता हूँ, पहले तुम माफी मांगो। मैं मैं कंगना की माफी मांगता हूँ, पहले तुम माफी मांगो।
मैं आपको नॉटी बोलूंगा तो आप भ्रुकुटी तानन भ्रुकुटी आनंद सब तान करके खड़े हो जाएंगे।
अपने बाप की, अपने बाप की पहले माफी मांगो। मैं कंगना की माफी मांगता हूँ, अपने बाप की माफी मांगो।
वाह वाह अरे वाह। आप जरा इनके डबल स्पीक को देखिए।
मैं
नुपुर मेहता,
अरे मैं तो माफी मांगता हूँ, आप माफी मांगिए, आप मेरी माफी मांगिए, मेरा अपमान किया।
आप नॉटी हो, मैं माफी नहीं मांगूंगा, आप बहुत नॉटी हो।
अंजना जी,
नुपुर मेहता,
अरे आप आप नॉटी हो, फिर आप नॉटी हो। अब मैं आपको नॉटी बोलूंगा।
अंजना जी, सबसे पहले तो आप तिवारी जी खुश हो रहे हैं, देखकर अच्छा लग रहा है।
कुटिल मुस्कान।
और ये तो debate ऐसे लगता है कि पात्रा जी और तिवारी जी के बीच में ही ये debate रखी गई है halla bol की, पर अच्छा लग रहा है तिवारी जी को खुश देखकर।
बराबर बोला, बराबर।
और मुझे लगता है कि जब भी पैनलिस्ट आते हैं debate पे तो सबको अपना होमवर्क अच्छे से करके आना चाहिए। टॉपिक कंगना के ऊपर था, वो वापस चली गई है, उसने पीओ की बोला, ये सब टॉपिक के ऊपर था, तो ये बातें नहीं होनी चाहिए कि हमें कोविड डिस्कस करना चाहिए या ये। बाकी कोविड की जहां तक बात है, तीस तीस हजार केस आ रहे हैं बॉम्बे में एक दिन में कोविड के, तो सरकार को कोविड की कोई वो महत्वपूर्ण बात नहीं लगती है, उनको सबसे महत्वपूर्ण लगता है कि बीएमसी को बोल के कंगना को ऑफिस तुड़वाया जाए।
मैम देश में कितने केस आ रहे हैं,
ठीक है, हाँ जी। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूंगी कि दिशा को जस्टिस मिले, सुशांत को जस्टिस मिले, कंगना को जस्टिस मिले, सबको इंसाफ मिले और सही इंसाफ मिले।
बात कर लेते हैं।
और मुझे अपनी इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज पे, सी बी आई पे, ई डी पे, एन सी बी सब पे बहुत भरोसा है। सब लोग जांच पड़ताल ठीक से करेंगे और अभी बहुत जल्दी सबको इंसाफ मिलने वाला है।
हम्म हम्म इफरा क्या गलत कह रही है वो, क्या गलत कह रही है?
जय हिंद।
बिल्कुल जी, उन्होंने कहा कि सबको इंसाफ मिलेगा। भाई जिससे इंसाफ चला गया वो तो है रिया चक्रवर्ती। आपने सी बी आई, उनके पीछे सी बी आई लगा दी, सी बी आई को क्या मिला? कुछ नहीं। आपने उनके पीछे ई डी लगा दी, पंद्रह करोड़ के
आप रिया चक्रवर्ती
ये सी बी आई
भाषण किए, उनकी
को सपोर्ट कर रही हैं
तो कुछ नहीं मिला इनको कैसे पता?
लिटरली उनकी
सी बी आई आपको
जबकि पूरा देश
लिंचिंग कर ली,
रिपोर्ट करती है?
उसके खिलाफ है, सी बी आई उसके
आपको क्या
नहीं
आपने लगा दी
मिला?
खिलाफ है,
क्या होता है इफरा?
नहीं, सी बी आई इनको रिपोर्ट करती है।
ई डी ने उसके खिलाफ
इफरा जान,
सी बी आई कब से इफरा
क्रिमिनल केस
जी
जहां को रिपोर्ट करती है?
निकाला हुआ है, बाईस साल जेल में
अब जब
अगर अगर
बंद है वो।
कुछ नहीं आपको मिला
सुशांत का परिवार एक एफ I R
आप आप ये कहना
रिया
रजिस्टर
चाहती हैं कि
चक्रवर्ती
कराता है तो किसने
हमारी
से, आप
लगा दी
इन्वेस्टिगेटिंग
लोगों को माफी
एजेंसी?
अथॉरिटीज, हमारी
मांगनी
एक
भारत की
चाहिए।
साथ नहीं, एक साथ नहीं,
जांच केंद्र गलत है
आप लोगों को रिया चक्रवर्ती और इस
एक साथ
और रिया चक्रवर्ती सही है?
देश की महिलाओं से माफी मांगनी चाहिए।
अरे क्या बात कर रही है, कुछ तो
एक साथ नहीं।
अंजना जी, ये वही लोग
शर्म करिए इरफा जी,
फिर
हैं जो
कुछ शर्म करिए।
तिवारी जी फिर हंस रहे हैं या
सड़कों पे डायन
शर्म
हाथ उठा रहे हैं तिवारी जी?
डायन कह के लड़कियों की हत्या कर देते थे।
हमारे भारत की एजेंसी आप गलत ठहरा रही
शर्म शर्म शर्म
आप लोग वही लोग हैं
हैं और रिया चक्रवर्ती जो कि
शर्म शर्म शर्म।
जो सड़कों पे डायन डायन कह के महिलाओं की हत्या कर देते थे।
ड्रग पेडलर के साथ उसके लेन देन थे वो ठीक है?
आप लोग वही लोग हैं। आप लोगों ने रिया चक्रवर्ती को डायन डायन करके आप लोग तो उसकी भीड़ हत्या करने निकले थे।
किसी ने डायन नहीं बोला है उसको, किसी news चैनल ने डायन नहीं बोला।
शर्म नहीं आती आपको? शर्म नहीं आती आप लोगों को?
आप ये कहां से, ये अपना प्लीज अपना होमवर्क करके आया करिए।
माफी मांगिए आप देश की महिलाओं से, माफी मांगिए आप लोग देश की महिलाओं से।
आपको शर्म आनी चाहिए इरफा जी,
कमाल है, इनको
आपको
जो
इनको
ठीक है संबित जी,
आप रिया चक्रवर्ती
शर्म आनी चाहिए।
याकूब मेमन को
संबित जी वो कह रही
का साथ दे रही हैं।
बचाना है, इनको बुरहान वानी
है आपने तीन
कभी बाबर की
को बचाना है।
तीन एजेंसी लगा दी।
सेना बोलती है, कभी अपने घर को।
इफरा को जवाब दीजिए।
आपको ई डी को क्या मिला?
नुपुर कह रही नुपुर कह रही है कि ऐसा
एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को क्या मिला?
देखिए अंजना जी,
अपशब्द कोई हमने नहीं इस्तेमाल किया है। नुपुर कह रही है ऐसा कोई अपशब्द इस्तेमाल नहीं किया है,
जी जी नहीं, आपको याद है
अंजना जी पहली बात,
यह आपके दिमाग की
अंजना जी जो
अंजना जी पहली बात तो
कल्पना है।
जी आपको याद है अंजना जी जो ये लोग जो लोग एक महिला को डायन डायन कह के
है, अंजना जी पहली बात है, मुंबई हाई कोर्ट ने सी बी आई की जांच को हामी भरी।
किसी ने रिया
जहां
हत्या कर देते
को
तक इफरा जहां
थे, ये
डायन नहीं बोला, सबने
का सवाल है, इफरा जहां तो
वैसा ही आईडी
उन पे ये इल्जाम लगाया, बल्कि
मैं,
मानसिकता तो वही है ना,
इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज ने उनको क्रिमिनल करार दिया
अंजना जी मुझे जाना भी है, आपकी अनुमति हो तो
मानसिकता वही है,
है।
लास्ट कमेंट देके मैं जाऊंगा। अंजना जी
चले आप
आपको ये पता होना चाहिए।
मेरे को दूसरे debate में जाना है।
चले जाओ,
अंजना जी
और आज नेशनल
आप
आपकी अनुमति से लास्ट कमेंट देके मैं
news पे आप रिया
आप
जाना चाहूंगा।
चक्रवर्ती का साथ दे रही हैं, जिनके सारे
जाइए
अंजना जी,
ठीक है,
ड्रग पेडलर्स के साथ
अंजना जी
जवाब ले लीजिए संबित जी।
कॉन्टैक्ट निकले हैं।
सर, आप जाइए,
आपसे अनुमति लेके मैं जाना चाहूंगा।
संबित जी जवाब दीजिए।
मैं
मानसिकता
आप
लास्ट कमेंट दे
है।
जाइए,
सकता हूं अगर आपकी अनुमति हो।
वो कह रही है आपने रिया के पीछे तीन तीन एजेंसी लगा दी, जवाब दीजिए।
आ, आ,
बिल्कुल।
आप लोग ये सब कुछ
पकड़ा किस
अंजना जी पहली बात तो है इनको,
महाराष्ट्र सरकार को, रिया चक्रवर्ती को बदनाम करने के लिए कर रहे हैं। बोलिए शुभ्रांश जी, इसके बाद
पकड़ा किस बात पे अंजना जी?
देखिए
पकड़ा गया
जरूर आऊंगी, प्लीज वेट करिए।
अंजना जी, मुंबई हाई कोर्ट ने मुंबई हाई कोर्ट ने सी बी आई की जांच की हामी भरी है, तो इनको मुंबई हाई कोर्ट पे भरोसा नहीं है।
गांजा पे, उसका क्या कनेक्शन मर्डर के साथ निकला? नहीं,
इनको तो वैसे याकूब मेमन भी बड़ा अच्छा लगता था।
हमको भरोसा है, लेकिन कुछ मिला क्यों नहीं?
ये इफरा जहां तो कहती थी याकूब मेमन
कुछ मिला
आप कसाब और याकूब मेमन आ
आतंकवादी नहीं है, बुरहान वानी के
संबित पात्रा
गए,
लिए इफरा जहां लड़ती है,
जी?
कसाब और याकूब मेमन आ गए।
ये सारे आतंकवादी के पक्ष में तो ये खड़ी होती है।
आप लोग तो मर्डर
अरे कसाब और याकूब मेमन आ गए।
आप देखिए कमाल की बात है, वहां तिवारी जी देखिए याकूब मेमन का नाम लेते ही ये याकूब मेमन के चच्चा जान कैसे हो रहे हैं, देखिए जरा, देखिए जरा, ये ये
क्या मिला? बस इनको याकूब मेनन पे debate पे ले आइए।
देखिए देखिए, ये लेके आते महाभारत, आप कौरव लेके आओ, आप रावण लेके
shiv sena के प्रवक्ता बने हुए हैं। ये वो shiv sena जो कि कभी याकूब मेमन के खिलाफ बोलती थी, आज
बात हो रही है
आओ,
चाचा जान बन गई है
पात्रा जी और तिवारी
आप
याकूब मेमन के।
जी पे।
आपको आपको पेट पेट दुखता है।
मैं याकूब मेमन के खिलाफ बोलूं, ये यहां पर चिल्लाना शुरू कर देते हैं। अरे मैं याकूब मेमन के खिलाफ बोल
अरे भाई तुम
जिस
रहा हूं, आपको क्या
जाओ,
दिन याकूब मेनन की debate होगी संबित
परेशानी है? याकूब मेमन के खिलाफ भी
अरे
जी, उस
ना बोलूं,
तुम्हारा,
दिन आपको बुला लेंगी अंजना जी।
मैं याकूब मेमन के खिलाफ भी ना
अरे पिछले
यहाँ पर
बोलूं तिवारी
ढाई महीने से सुन रहा हूँ,
अरे जवाब तो सुनिए संबित
जी,
अरे
का, जवाब तो
उससे भी आपका मैं
पिछले ढाई महीने
सुनिए।
माफी मांग लूं, माफी
से एक ही टेप बजा रहे हो, कोई अच्छी
फिर तिवारी जी
मांग लूं? मैं मैं बीच से बोलता हूं, आप चिल्लाते हैं।
टेप बजाओ, अरे अच्छी टेप बजाओ, एक ही टेप।
याकूब मेमन के खिलाफ बोलने में भी चिल्लाते हैं कि याकूब मेमन भी अच्छा
या और
भाई उस जब जिस दिन याकूब
आदमी था, उसके खिलाफ भी
महाभारत
मेनन पे debate
मत बोलो।
और
कमाल
होगी उस दिन आपको
कौरव,
की बात है।
बुला लेंगे।
महाभारत कौरव, रामायण
ये सारे लोग ये सारे लोग इतने
अरे अंजना
रावण,
ये सारे लोग दोगले हैं,
जी आप तो कुछ बोल दीजिए,
अरे
इनका दोहरा चरित्र। और अंजना जी अब आपसे मैं अनुमति
halla bol में हम ही बोल रहे हैं तब से।
ठीक है, एक सेकंड रुक
लेके
लोग गंगा
जाइए एक सेकंड रुकिए संबित जी, शुभ्रांश जी आ रही हूं।
दूसरी जगह debate है, आपसे अनुमति लेके जाना चाहूंगा।
एक बड़ी खबर सुनाते हुए हम आप बहस को आगे ले जाएंगे, आप सभी बने रहिए हमारे साथ। कंगना ने एक तरफ ठाना है कि शिवसेना को झुकाना है, तो दूसरी तरफ वो लगातार अभी भी प्रहार कर रही है आदित्य ठाकरे पर, अब सीधा निशाना साधा है। कंगना ने कहा है कि अपने बेटे को जो माफिया के साथ मिले हुए हैं, उनके साथ उठते बैठते हैं, मूवी माफिया आदित्य ठाकरे के साथी हैं और उन्हीं को बचाने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने ये सब कुछ मेरे खिलाफ किया है। मेरी गलती सिर्फ इतनी है, आदित्य की वजह से शिवसेना का गुस्सा है मेरे खिलाफ। यानी kangana ranaut कहीं से भी समझौते के मूड में नजर नहीं आ रही है। एक बार फिर से उन्होंने मनाली पहुंचते ही जबरदस्त प्रहार किया है और सीधा इस बार uddhav thackeray के साथ साथ आदित्य ठाकरे पर हमला बोलते हुए कहा है कि मूवी माफिया आदित्य ठाकरे के साथ है, सुशांत की मौत ड्रग्स केस में आदित्य के साथी हैं, आदित्य की वजह से शिवसेना गुस्से में है और मुझ पर हमला बोल रही है। तिवारी जी जल्दी से इस पर रिएक्शन।
ये ये जो बातें हैं आपकी, मुझे लगता है कि आज जो कंगना पे बहस हुई उससे आज तक की गरिमा कम हुई है। आप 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 अपनी गंभीर,
ऐसा आपको मैंने पहले भी कहा था ना कि debate का टॉपिक आप तय नहीं करेंगे। कहा तो कल का भी छह बजे का टाइम आप पक्का कर रहे थे मेरे साथ। आप पल पल अपना स्टैंड बदलते हैं सर, ये बहुत प्रॉब्लम है आपके साथ। बोलिए।
मैं मैं अभी बोलता हूँ, गंभीर समस्या पे चर्चा करने के लिए बुलाना मुझे, और संबित पात्रा जी को बोलना कि मेरा अपमान न करे।
इस बार वो आदित्य ठाकरे का भी नाम ले रही हैं, आपको समझ में आ रहा है? आपके विधायक गंदे गंदे अपशब्दों का इस्तेमाल उनके लिए कर रहे हैं और आपको ये गंभीर नहीं लग रहा है?
वो तो मेरा
Outraging the modesty of a woman, आपको ये गंभीर नहीं लग रहा है सर?
नहीं नहीं
एक विधायक ऐसी भाषा कैसे लिख सकता है?
नहीं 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 जो भी बोलेगा, जो भी जो भी बोलेगा उसके लिए आपके
जैसे पीओ के बोलना अगर सवालों के घेरे में, तो ये भी तो है ना सर।
मैं माफी मांगता हूँ। गलती कर रहे बच्चे, बच्चे गलती कर रहे, माफी मांगता हूँ।
अच्छा, आपके विधायक बच्चे हो गए, अब विधायक आपके बच्चे हो गए,
गाली, अरे कंगना भी तो बच्ची है। अरे कंगना को बीजेपी, कंगना को बीजेपी ने गुमराह किया है, कंगना को बीजेपी ने गुमराह किया है। कंगना भी अच्छी है, ऊंचे प्रति की कलाकार है, वो बीजेपी वालों के झांसे में आ गई है।
ये आपका लेटेस्ट स्टैंड है। कंगना बीजेपी वालों के झांसे में आ गई इसलिए ये सब कुछ लिख रही है। नूपुर मेहता,
पर कंगना में अपने
नहीं तो
नूपुर मेहता,
अपनी सोच की क्षमता तो है, उसको कैसे कोई गुमराह करेगा? अंजना जी, कंगना में अपनी सोच की, अपनी समझ की क्षमता तो है, जिसने इतना
ये कौन, ये, ये देखो,
चौंतीस साल उम्र है उनकी।
स्ट्रगल करके, इतना मेहनत करके
नूपुर,
अरे बीजेपी का I T cell चला रहा है,
पंद्रह साल से number one एक्ट्रेस बनी है, उसमें अपनी तो समझ है, कोई कैसे उसको गुमराह करेगा?
अरे बीजे, बीजेपी का I T cell चला रहा है, ये सब बीजेपी का I T cell कर रहा है।
बीजेपी कैसे उसको गुमराह कर देगी?
ये ये इनको समझाइए कि अमित शाह के शव पे हो रहा है।
तिवारी जी, आप बहुत नॉटी हैं आप।
मुझे मुझे इन्होंने भी नॉटी बोला, मैं इनका बहुत आदर करता हूँ, इन्होंने भी नॉटी बोला।
किससे हो रहा है? अमित शाह से हो रहा है।
ये मेरा ये, ये सब लोग कंगना गैंग के लोग मुझे नॉटी क्यों बोलते?
<laughs> मैं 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 भी आपका बहुत आदर करती हूँ तिवारी जी, आप बहुत क्यूट हैं, आप बहुत नॉटी है,
मैं मैं तुझसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं क्या,
और जब आप हंसते हैं तो बहुत क्यूट लगते हैं। प्लीज हमेशा हंसते रहा करिए।
मेरी औरत बोल रही है सीरियस हो जाओ।
हाँ, अभी बहुत क्यूट लग रहे हैं। तो वो बीजेपी क्यों कंगना को बहकाएगी और वो बीजेपी के राह पे क्यों चलेगी? उसकी अपनी भी तो कुछ समझ होएगी ना, अपने में भी तो उसको अक्ल होएगी ना तिवारी जी।
अरे नहीं, तुम गलत हो, ये I T से चला रहा है, I T से मराठी में मराठी में जिसने उनका हुटर लिखा वो मेरा दोस्त है।
ऐसे कई फिल्म स्टार्स होंगे ना जो शिवसेना का खुल के समर्थन करते
ये ये उतनी अच्छी मीडिया को बिगाड़ दिया।
अब तिवारी जी देखिए, आप इसका ना पॉलिटिकल इश्यू बना रहे हैं।
हैं। अरे एक सेकंड तिवारी जी, तिवारी जी, ऐसे बहुत सारे फिल्म स्टार्स होंगे ना जिस जो शिवसेना का समर्थन खुलकर करते हैं या शिवसेना उनका समर्थन करती है, ऐसे बहुत स्टार्स होंगे। ये गुम, ये गुनाह थोड़ी हो सकता है कि उसकी वजह से आप टारगेट करना शुरू कर दें। ऐसे मैं सही लॉजिक दे रही हूँ नहीं दे रही हूँ? आप चिंता में दिख रहे हैं। ऐसे बहुत सारे बरोबर है ना
नहीं नहीं नहीं, तुम्हारा बात बराबर है और कंगना को महत्व देना गलत है, और सरकार बोलकर ये जो कुछ हुआ इसके लिए हम बहुत सीरियस है और हमने ये चैप्टर क्लोज कर दिया।
सर? मुझे लग रहा है एक घंटे और आप बहस में रहे तो शिवसेना के समर्थक रहेंगे या नहीं रहेंगे मुझे पता नहीं, क्योंकि आप इधर से उधर जा रहे हैं।
मैंने नहीं, मैं उद्धव जी मैं उद्धव जी का दोस्त हूँ और रहूंगा। वो उतने होनहार आदमी है और वो महाराष्ट्र को नई दिशा देंगे।
पर वो कंगना कंगना वो आदित्य ठाकरे पर जो हमला कर रही हैं वो आपको क्यों लगता है क्यों कर रही हैं?
कंगना जी तुम भी मेरे साथ। नहीं नहीं, वो जानती नहीं है इसलिए कर रही है, उसको गुमराह कर रहे हैं। आदित्य ठाकरे का नाम है इसलिए तो ढाई महीने से बीजेपी खींच रही है, नहीं तो सुशांत सिंह की मौत को इतना महत्व नहीं देती अगर बिहार में चुनाव नहीं होता।
अब पता नहीं, शायद कंगना को कोई अंदर की कोई बात पता हो, कोई रहस्य वो जानती हो जो हमें नहीं पता, जो अभी तक मीडिया तक नहीं पहुंचा है।
वो सी बी आई को बता देना। अरे अरे सी बी आई को बता देना बेटा, सी बी आई को नहीं बता रही, ये एन सी बी को नहीं बता रही और ट्विटर पे ट्विटर किए जा रहे।
शुभ्रांश जी,
ये गलत बात है ना। आप समझती ना कि अभद्र भाषा का उपयोग करने से उनकी प्रतिभा खराब हो रही है। महाराष्ट्र में ठाकरे परिवार को मानने वाला बड़ा बड़ा क्लास है, किसी को गुस्सा आता है तो कुछ बोल देता है, तो इसका मतलब ये नहीं है ये विवाद बंद करना चाहिए।
शुभ्रांश जी, नहीं नहीं,
मैं कंगना को हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि राजकीय
कोई भी परिवार कोई भी परिवार इतना बड़ा नहीं हो सकता है। ये नया नियम है, इसको समझ लीजिए। कोई भी परिवार इतना बड़ा नहीं हो सकता है कि उसके लिए पागलपन में कोई किसी को भी अपशब्द बोल दे। ये याद रखिएगा किशोर तिवारी जी। अभी तक जो हिंदुस्तान में संविधान की धाराएं हैं और जो अपराध की धाराएं हैं उसके तहत अपराधी कहलाएगा। शुभ्रांश जी, शुभ्रांश जी माफी के साथ, आपका बीच में ऑडियो कट गया था, जल्दी से बोलिए।
अंजना तिवारी जी बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक है, एक बात मैं आपको बताना चाहता हूं बड़े गौर के साथ। भारतीय जनता पार्टी की बी एम सी ने आज से दो साल पहले पंडित कपिल शर्मा का दफ्तर तोड़ दिया, जो सबसे highest second third fourth film actors में टैक्स पेयर थे।
हम्म
कोई विधवा विलाप नहीं हुआ। भारतीय जनता पार्टी की नेत्री kangana ranaut, नेत्री, मैं नेत्री बोल रहा हूं भारतीय जनता पार्टी की, लोकसभा के चुनाव में इन्होंने फ्री मोबाइल वाला कैंपेन लॉन्च किया था बीजेपी के साथ। सवाल ये नहीं पैदा होता अगर बीएमसी जिम्मेदार है तो बीजेपी उसमें मक्खन मलाई क्यों खा रही है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, अगर वो गलत है तो कानून अपना काम कर रहा है, जैसे उसने कपिल शर्मा के साथ किया, अमिताभ बच्चन के दफ्तर के साथ किया, शाहरुख खान के दफ्तर के साथ किया, शत्रुघ्न सिन्हा के दफ्तर के साथ किया।
नुपुर मेहता, नुपुर मेहता को दिखाइए। हम्म
और तीसरी इंपॉर्टेंट बात, देखिए आज जरूरी है कि रोजगार पे बात हो, लेकिन खैर मोदी जी का एजेंडा अलग है, और वो मोदी जी जो दूसरे को बोल सकते हैं पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड, जर्सी बछड़ा, तो उस पार्टी के नेताओं से संस्कार की उम्मीद रखना सबसे बड़ी मूर्खता है।
ठीक है, नुपुर मेहता जवाब दे रही है, ब्रेक का टाइम है।
तो आज हिंदुस्तान जिस रूप में जा रहा है, भाजपा के नए नए नेता बने kangana ranaut जी का बहुत बहुत स्वागत है।
ठीक है ठीक है ठीक है। नुपुर,
वाई कैटेगरी की सिक्योरिटी वाई प्लस दे दी गई, और कुलदीप सेंगर से जिस परिवार को सबसे ज्यादा खतरा था, जिस
देखिए देखिए अंजना जी,
अरे सर छोड़िए शुभ्रांश जी, आप
बेटी को खतरा था, जिसका
बीएमसी का कंगना का
तो यहाँ पर इतना
पूरा परिवार मार
ऑफिस
बोल रहे हैं, वहां
दिया गया।
तोड़ना बेहद गलत बात, ना उसको नोटिस मिला।
पर तो गठबंधन की सरकार में कांग्रेस पार्टी ने कन्नी काट ली है, कहां कोई uddhav thackeray के समर्थन में खड़ा हो रहा है? वहां पर तो आप लोगों ने कन्नी काट ली है uddhav thackeray से, शिवसेना से।
मैडम, बीएमसी में भारतीय जनता पार्टी है, भूल गई आप। बीएमसी के अंदर भारतीय जनता पार्टी है, वो अभी बयासी काउंसलर के साथ आप भूल गई हैं। आपके लिए जिम्मेदार अगर बीएमसी है तो आपके लिए जिम्मेदार बीजेपी होना चाहिए। बीजेपी के नेताओं का एजेंडा ही है राजनीति करना किसी की मौत के ऊपर, उनका एजेंडा ही है हिंदू मुस्लिम के ऊपर राजनीति करना। वो रोजगार पे बात नहीं करेंगे, वो चाइना पे लाल लाल आंख करके बात नहीं करेंगे, पता नहीं क्यों डरते हैं।
अच्छा, आपको इसमें भी हिंदू मुस्लिम एंगल दिख गया। शुभ्रांश जी देखिए, रटा रटाए ऐसे लिखने मत आया कीजिए, रटा रटाए ऐसे लिखने के बड़े रिस्क होते हैं।
कोविड को तो छोड़ दीजिए, देश का स्वास्थ्य भगवान भरोसे है। घंटी बजाने और ताली बजाने का दौर गया।
ये जो रटा रटाए ऐसे है ना सर, पुराना वाला ब्रिज के नीचे बहुत पानी बह चुका है, बहुत पानी बह चुका है ब्रिज के नीचे।
आदमी अपने सुनिए, एक मिनट अंजना जी सुनिए, आदमी को अपने जान की समझदारी और सुरक्षा खुद रखनी है, वो स्वयं में आत्मनिर्भर बने।
रटा रटाए ऐसे काम नहीं आएगा, कुछ नया सोच के
मोदी की फोटो खिंचवा सकते हैं, और
अंजना
आइएगा अगली बार,
भूखा प्रसाद
जी, मैं इनको ये कहना चाहूंगी।
नएपन के साथ बोलिएगा तो लोग ध्यान से सुनेंगे।
मोदी मीडिया।
आप सभी का बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।